मैंने पहले आप
गुड मॉर्निंग स्टूडेंट। ऐसा है, आज आपका थोड़ा पाँच मिनट लेट हो गया डिस्कशन, क्योंकि एकाएक हम लोग को कुछ दिक्कत आ गई। कल शशांक सर की तबीयत रात में अस्वस्थ हो गई है, इसीलिए सर आज डिस्कशन नहीं लेंगे। तो सर के जगह पे आज एस के आनंद सर, काफ़ी अच्छे फैकल्टी है हमारे, वो आज से अभी आपका डिस्कशन लेंगे। तो आज आप लोग एस के आनंद सर से रूबरू होइए और सर का जो अनुभव है साइंस के फील्ड में वो आप लोग लीजिए। और मैं उम्मीद करता हूं कि काफ़ी बेहतर ढंग से आपके सामने सर आज साइंस का डिस्कशन पेश करेंगे। तो शुरू करते हैं, है ना, बिना समय गवाए हुए आप लोग साइंस का डिस्कशन स्टार्ट कीजिए। Okay, thank you so much. लीजिए सर।
थैंक यू आपको भी दीपक सर। दोस्तों, मैं इंजीनियर एस के आनंद स्वागत करता हूं आपके अपने इस प्लेटफॉर्म के यूट्यूब चैनल पर। और आज जो है आपका जो 50 क्वेश्चन का जो सीरीज है मैं लेकर आया हूं और मज़ा भी आएगा। कैसे हैं आप लोग जो है एक बार कमेंट कर दीजिए कि आप लोग अच्छे हैं, और उम्मीद करते हैं कि अच्छे भी होंगे और तैयारी में लगे होंगे, क्योंकि एग्जाम आपके सर पे है और सामने है। और ये भी जानते हैं करो, आप जानते हैं ये करो और मरो वाली क्या है जो है कंडीशन है। तो चलिए आज का जो फर्स्ट क्वेश्चन हम लोग जो है देखते हैं कि पहला क्वेश्चन जो है क्या कहता है। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन, एक सेकेंड, देखिए फर्स्ट क्वेश्चन आपको कहता है यहाँ पर, एक फर्स्ट क्वेश्चन कहता है कि यदि प्रतिरोध को आधा कर दिया जाए तो धारा क्या होगा। दोस्त आप लोग जानते हैं ओम का नियम, ओम का नियम, ओम्स लॉ। अगर ये चालक है, अगर यहाँ पर इसको, चलिए ये मान लेते हैं यहाँ पे क्या है, रेजिस्टेंस है, तो इसमें अगर आप पोटेंशियल अप्लाई करते हैं यहाँ, चलिए एक पोटेंशियल के लिए एक सोर्स ले लेते हैं, यहाँ भी पोटेंशियल यानी कि विभव जब अप्लाई करते हैं विभवांतर, विभवांतर जब अप्लाई करते हैं तो इसमें जो प्रवाहित धारा होती है इसके क्या होती है, समानुपाती होती है। लेकिन एक कंडीशन होता है ये कि यहाँ टेम्परेचर आपका क्या होना चाहिए, कांस्टेंट होना चाहिए। टेम्परेचर क्या होना चाहिए, कांस्टेंट, मतलब तापमान क्या रहना चाहिए, नियत रहना चाहिए, तापमान नियत होना चाहिए, ठीक है। अब देखिए इस सर्किट में आप देख रहे हैं कि इस वायर के थ्रू जब भी विभवांतर जब आप आरोपित करते हैं तो जो इसमें प्रवाहित धारा है, धारा ये विभवांतर के यानी कि भी समानुपाती क्या आई, यानी कि प्रवाहित धारा जो है ये विभवांतर पर क्या करती है, निर्भर करती है। अब देखिए यहाँ से जब इस प्रोपोर्शनलिटी साइन यानी कि जब समानुपाती साइन को जब हटाएंगे तो V बराबर आप लिख सकते हैं K इंटू में क्या सक-, लिख सकते हैं, आई। लेकिन यहाँ देखिए पहले ही हम आपको बता चुके हैं कि यदि टेम्परेचर क्या है कांस्टेंट, तो जब किसी वायर की जब टेम्परेचर आप जो है कांस्टेंट रखेंगे तो उसका प्रतिरोध भी क्या रहेगा, कांस्टेंट रहेगा, यानी कि नियत रहेगा, यानी कि नियत तापमान पर किसी चालक का प्रतिरोध भी क्या होगा, नियत होता है। तो अब देखिए यहाँ से आप लिख सकते हैं, ये कोई इशू, एक सेकेंड रुक जाइए, तो चलिए अब देखिए यानी कि सिंपली V बराबर I इंटू क्या लिखेंगे, R लिखेंगे। अब देखिए यहाँ V बराबर I इंटू R यानी कि V बटे R बराबर क्या हो गया, I, मतलब धारा। तो देखिए यहाँ पे धारा जो है V बटे क्या, R। अब देखिए अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन आपका कह रहा है यहाँ पर कि प्रतिरोध को क्या कर दिया जाता है, आधा कर दिया जाता है। तो चलिए यहाँ देखते हैं। अब देखिए ये इसको आप मूल फार्मूला ए मान लीजिए, मूल फार्मूला ए मान लेंगे, ठीक है। और प्रतिरोध क्या कहता है, आधा, यानी कि अब I डैश यानी कि दूसरा करंट, जो दूसरा करंट यानी कि V बटे में R के जगह आप R बाई क्या लीजिए, टू लीजिए। तो आप यहाँ पे पाएंगे यहां से कि टू इंटू we बटे में क्या, आर। अब देखिए इसको तुलना कीजिए इस प्रथम समीकरण से, तो ये देखिए दो इंटू में क्या हो जाएगा, आई हो जाएगा, यानी कि यहां से जो धारा का जो मान हो जाएगा आपका क्या हो जाएगा, दुगना। या वैसे भी आप जानते हैं कि जब किसी तार के प्रतिरोध को जब आधा आप करेंगे तो उसमें प्रवाही धारा जो है क्या हो जाएगी, दुगनी हो जाएगी। इस तरह से आपका ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। एक चीज यहाँ पर आप लोगों को और भी मैं बता देता हूं कि देखिए जो धारा होती है उस, उसको आमीटर से मापते हैं। किससे मापते हैं, आमीटर से मापते हैं। और आमीटर को किसमें जोड़ी जाती है, किसमें, सीरीज में, यानी कि श्रेणी क्रम में आमीटर को क्या करते हैं, जोड़ते हैं। तो इस तरह से आपका क्वेश्चन नंबर ए एक का जो है ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
देखिए ये नेक्स्ट क्वेश्चन जो है आपका कहता है कि 12 ओम प्रतिरोध वाली तार को दुगना कर दिया जाता है तो तार के नए प्रतिरोध की गणना कीजिए। देखिए इस प्रश्न में जब भी अगर आपको प्रश्न कहे कि अगर किसी तार के प्रतिरोध को आधा कर दिया जाता है, दोगुना कर दिया जाता है या चार गुना कर दिया जाता है तो इसमें क्या परिवर्तन आएगा, तो कुछ बातों को आप ध्यान दीजिए, मतलब नोट कर लीजिएगा। यहाँ पर कुछ बातें हैं, देखिए यहाँ पर इसे। देखिए यहाँ पर यदि यदि किसी तार की तार की लंबाई लंबाई को दुगना कर दिया जाता है, दुगना कर दिया जाता है, दिया जाता है, देखिए इस स्थिति में यानी कि जब तार की लंबाई को दुगना करने की बात करें या खींचने तानने की बात करें, खींचने तानने की बात करें, तानने की बात करें, की बात करें, बात करें, तब यानी कि नया प्रतिरोध, नया प्रतिरोध, प्रतिरोध आर डैश बराबर देखिए एन स्क्वायर इंटू में हो जाता है प्रारंभिक प्रतिरोध। चलिए इसको हम लोग आर वन मान लिए, क्या मान लिए, आर वन। एन स्क्वायर कहने का मतलब कि यदि दोगुना कहेगा तो एन का मान आप क्या रखेंगे, दो, एन के मान क्या रखेंगे, दो, और प्रारंभिक प्रतिरोध क्या रखेंगे आप, यहां से जो दिया हुआ है बारह, तो ये देखिए हो जाएगा कितना आपका अड़तालीस। लेकिन ध्यान दीजिएगा इस प्रश्न में आपको कहीं खींचने और तानने की बात कर रहा है नहीं ना, तो ये कंसेप्ट यहाँ पे नहीं अप्लाई होगा, ये कंसेप्ट वहां पे अप्लाई होती है। अगर देखिए इस प्रश्न में कह देता कि बारह ओम प्रतिरोध वाले तार के लंबाई को क्या कर दिया जाता है, दुगना कर दिया जाता है, तब इसकी नया प्रतिरोध की गणना कीजिए, तो आप इस फार्मूला से N square into R one से आप क्या कर सकते हैं, निकाल सकते हैं। N square into R one से आप क्या कर सकते हैं, निकाल सकते हैं। लेकिन इस क्वेश्चन में देखिए आपको कह रहा है कि बारह ओम प्रतिरोध वाली तार को दुगना कर दिया जाता है, ठीक है, यानी कि कहीं ना कहीं इस देखिए इसमें एक ही को कंडीशन हो सकता है। कंडीशन ये हो सकता है कि इस तार को मोड़ा जा रहा है, क्या किया जा रहा है, मोड़ा जा रहा है, ठीक है, एक पहला बात। दूसरा बात यह होता है कि अगर इसी प्रश्न में यह कहता कि बारह ओम के प्रतिरोध वाले तार को मोड़ करके रिंग बनाया जाता है तो उस केस में इसका प्रतिरोध क्या होगा, तो देखिए उसके लिए हम आपको एक कंसेप्ट बता रहे हैं। चलिए देखिए यहां से इसकी कंसेप्ट क्या है इस प्रश्न को बनाने के लिए जो है, इस प्रश्न को बनाने के लिए जो देखिए कंसेप्ट क्या है, ये देखिए, ये तार को क्या किया जाता है, दुगना कर दिया जाता है, यानी कि ये कहीं ना कहीं ये फोल्ड की बात कर रहा है, मुड़ने की बात कर रहा है, मुड़ने की क्या कर रहा है, बात कर रहा है। ये देखिए ये रेजिस्टेंस है आपका, यानी कि 12 ओम का, इसकी लंबाई क्या है बाबू, एल है, इसकी लंबाई क्या है, एल है। आप जानते हैं इसकी रेजिस्टेंस आर बराबर रो एल बाई क्या लिखी जाती है, ए लिखी जाती है, जहां रो को आप कहते हैं विशिष्ट प्रतिरोध, रो को क्या कहते हैं, विशिष्ट प्रतिरोध, जिसका मात्रक भी जानते हैं आप, ओम मीटर होती है। अब देखिए ए है इसका अनुप्रस्थ काष्ठ का क्षेत्रफल, अनुप्रस्थ काष्ठ का क्षेत्रफल, और एल हो जाएगा चालक की लंबाई, चालक की लंबाई, चालक की क्या हो जाएगी, लंबाई। अब देखिए इस केस में यानी कि आर बराबर रो एल बाई ए आपकी मूल फार्मूला है। अब देखिए जब इसको मोड़ा जाएगा, यानी कि जब इसको जब आप फोल्ड करेंगे तो आप पाएंगे यहां से कि ये देखिए ये एक किस तरह से, यानी कि ये, यानी कि यहां पर आपको एक चीज मिलेगा कि जो लंबाई है यानी कि एल, ये लंबाई आपका एल बाई क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा, और जो एरिया है आपका ये क्या हो जाएगा, दो गुना। यानी कि जब मोड़ेंगे आप पतले तार को, जब जब आप ट्विस्ट करते हैं तो आप ही सोचिए उसके लंबाई में क्या आती है, कमी आती है, लेकिन उसके थिकनेस क्या हो जाती है, बढ़ जाती है। यानी कि प्रैक्टिकल करके भी आप देख सकते हैं या जानते भी हैं कि जब एक पतली रस्सी को जब क्या करते हैं कि दोहरी अगर उसको मोड़ करके ट्विस्ट कर दिया जाए तो उसकी मोटाई बढ़ जाती है, लेकिन लंबाई क्या हो जाती है, घट जाती है। यानी कि इस केस में देखिए एल आपका एल बाई टू और ए बराबर आपका टू ए, यानी कि अनुप्रस्थ काष्ठ का क्षेत्रफल दुगना हो गया और लंबाई आपका क्या हो गया, आधा हो गया। यानी कि अब देखिए यहां से नया प्रतिरोध, यानी कि आर डैश बराबर एल के जगह टू एल, रो तो उतना ही रहेगा, और यहां से सॉरी एल बाई टू यहां हो जाएगा, एक सेकेंड, यानी कि एल के जगह एल बाई टू, रो वही और ए के जगह टू ए, यानी कि देखिए वन बाई फोर इंटू यानी कि रो एल बाई क्या हो जाएगा, ए। अब मूल फार्मूला से देखिए इसको तुलना कीजिए तो यानी कि आर बाई क्या हो जाएगा, फोर हो जाएगा, आर बाई क्या हो जाएगा, फोर। यानी कि देखिए अब इसका आपका कितना दिया हुआ है, बारह ओम दिया है, यानी कि यहां से आप बारह बटे में क्या कर सकते हैं, चार, यानी कि अब यहां से जो नया प्रतिरोध हो जाएगा उसका मान कितना हो जाएगा, तीन ओम हो जाएगा। एक चीज और आप यहां ध्यान दीजिएगा, एक ट्रिक है इसमें, ट्रिक ये है, ट्रिक कि अगर प्रश्न में कहीं पर भी मिले कि अगर बारह ओम के तार है, यहां से बारह ओम के तार है, मोड़ करके इसे रिंग बनाया जाता है। क्या बनाया जाता है बाबू, रिंग बनाया जाता है, यानी कि अंगूठी, ठीक है, अंगूठी बनाया जाता है। तो नया प्रतिरोध क्या होगा, ट्रिक याद कर लीजिएगा, आर डैश बराबर आर बाई क्या कर लीजिएगा, फोर कर लीजिएगा। ये सब जगह यानी कि जहां पर भी मोर की बात करेगा वहां पे काम करेगा, यानी कि ये रेजिस्टेंस आपका एक चौथाई हो जाएगा, यानी कि आर बाई क्या हो जाएगा, फोर, यानी कि इस तरह से आ, आपका ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, इस तरह से आपका ऑप्शन नंबर जो है यहां से डी क्या हो जाएगा बाबू, करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, चलिए चलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
देखिए एक क्वेश्चन जो है आपका, ये जो थ्री नंबर क्वेश्चन है, यहाँ से अमोनियम हाइड्रोक्साइड के 0.1 मोल जलीय विलयन का पीएच मान क्या होगा। देखिए इसे दो तरीका से आप बना सकते हैं। यदि आप प्लस टू में भी पढ़े होंगे सॉल्यूशन चैप्टर, तो वहां भी आपको बताया गया होगा पीएच का कंसेप्ट और पीओएच का कंसेप्ट। कहने का मतलब कि जब एक यौगिक जब टूटती है तो उसकी दो कंजुगेट यानी कि अम्ल और क्षार की प्रवृत्ति के साथ वो आएंगे, ठीक है। तो देखिए इसे हम लोग कैसे जो है आसानी से क्या कर सकते हैं, सॉल्व कर सकते हैं। देखिए यहां पर इस प्रश्न में एक आपका केबी का मान दिया हुआ है, यहां से केबी का मान, केबी का मान यानी कि बेस का जो है इक्विलिब्रियम कांस्टेंट, यानी कि बेस का, बेस का equilibrium constant, equilibrium constant, equilibrium constant दिया हुआ है यहां पर, यानी कि केबी का मान दिया हुआ है आपको वन इंटू टेन के पावर क्या बाबू, माइनस फाइव, ठीक है। सी यानी कि कंसंट्रेशन का मान भी यहां से दिया है जीरो पॉइंट वन, जिसे आप लिख सकते हैं, इसे आप लिख सकते हैं यहाँ दस के पावर क्या लिख सकते हैं, माइनस एक लिख सकते हैं, ठीक है। अब देखिए आप पढ़े होंगे यहाँ से पीएच स्केल में कि आपको पीएच प्लस में पीओएच इन दोनों का सम कितना होता है, चौदह होता है। तो अगर दोनों में से अगर ये हमें यही तो निकालना है पीएच, अगर ये हम लोग कैलकुलेट कर सकते हैं, कर लेंगे तो आसानी से इसे क्या कर सकते हैं, हम घटा सकते हैं, ठीक है। चलिए हम लोग निकालते हैं पीओएच के लिए, ठीक है। तो पीओएच निकालने के लिए यहां से देखिए आपके पास सबसे पहले एक सेकेंड, चलिए OH माइनस को सबसे पहले यहां से कन्वर्ट करते हैं। तो OH माइनस को कन्वर्ट करने के लिए एक फॉर्मूला होता है रूट अंडर केबी इंटू में क्या बाबू, सी। केबी का मान देखिए दिया हुआ है यहां से वन इंटू टेन के पावर क्या माइनस फाइव, और सी का भी मान दिया है दस के पावर क्या माइनस एक, यानी कि रूट अंडर आप एक इंटू दस के पावर क्या लिख सकते हैं माइनस छह। जब इसको बाहर करेंगे तो दस के पावर माइनस क्या हो जाएगा, थ्री हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए यहां से, यहां से तो जब पीओएच जब निकालेंगे यहां से तो ये माइनस के लॉग आप क्या लिखते हैं, OH माइनस क्या लिखते हैं, OH माइनस। तो माइनस लॉग यहां से देखिए वन इंटू में टेन के पावर क्या है माइनस थ्री है इसका मान। जब इसको जब लॉग के सहायता से जब आप सॉल्व करेंगे या मैथ में भी आप पढ़े होंगे कि लॉग यहां से x के पावर n बराबर n, यहां से n log एक्स लिखा जाता है। अब देखिए तीन आ जाएगा, यानी कि ये दोनों मिलके यहाँ से क्या हो जाएगा, प्लस लॉग यानी यहाँ से वन और बेस इसका क्या टेन, जिसका मान आप जानते हैं तीन गुने में क्या एक, यानी कि थ्री हो गया। तो देखिए बाबू पीओएच का मान थ्री आ गया, तो यहाँ से आप पीएच के मान आसानी से क्या कर सकते हैं, निकाल सकते हैं। यानी कि पीएच बराबर यहाँ से हो जाएगा आपका पीएच प्लस थ्री बराबर कितना चौदह, तो यहाँ से पीएच बराबर आप चौदह माइनस क्या तीन, यानी कि आपका आंसर क्या हो गया ग्यारह हो गया। यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका क्या हो गया बाबू, राइट आंसर हो गया। एक चीज आप भी जानते हैं यहाँ से कि अगर नेचर यानी कि सॉल्यूशन का जो नेचर होता है, जो विलयन का यानी कि नेचर, यानी कि पीएच मान किसी का सात से क्या हो कम हो, तो उसे आप क्या कहते हैं, अम्लीय। क्या कहते हैं बाबू, अम्लीय कहते हैं। और जो पीएच जो है सात से क्या हो ज्यादा, तो आप क्या कहते हैं, क्षारीय कहते हैं, ठीक है। और पीएच बराबर यदि सेवन हो तो आप उसे क्या कहते हैं, उदासीन कहते हैं, ठीक है, ये उदा, उदासीन कहते हैं। तो ये आपको जो है सॉल्यूशन चैप्टर में पढ़ना है, इसे आप जनरल कंपटीशन में आप इस मेथड से आप बहुत आसानी से इसे क्या कर सकते हैं, निकाल सकते हैं, ठीक है। यानी कि पीएच प्लस पीओएच का मान बराबर चौदह। और अब देखिए यहाँ से हम OH के कंसंट्रेशन से ये कैलकुलेट कर लिए हैं जो कि हमें थ्री आया है, और पीएच प्लस पीओएच बराबर चौदह, यहाँ थ्री रखने के बाद इसमें घटाए हैं तो मुझे कितना मिला है, ग्यारह। इस तरह से आपका इस विलयन का पीएच मान कितना हो जाएगा, ग्यारह हो जाएगा, ठीक है। चलिए आप लोग कमेंट कीजिए, नोट कर लिए सभी आदमी। देखिए पवन वर्मा जी लिख रहे हैं नए गुरु जी का सादर चरण स्पर्श, थैंक यू भाई। चलिए इसी तरह से आप लोग जो है आराम से पढ़ते रहिए, और इस बार जो है करो और मरो वाला स्थिति है, इस बार पूरे तरह से क्या करना है, जो है तोड़ देना है, एकदम पूरे तरह से तोड़ देना है, जो छोड़ना नहीं है, क्योंकि इस बार नहीं यानी कि अब नहीं तो कभी नहीं। और एक बात आप भी जानते हैं, ये जो आपका जो न्यूमेरिकल है इस को बनाने का जो कंसेप्ट है बाबू, बहुत हम सरल तरीका बनाए हैं, इसे अन्य मेथड से भी आप बना सकते हैं, लेकिन फिर हम आपको इसको लेके चले जाएंगे प्लस टू के कंसेप्ट में। लेकिन इस मेथड से यदि आप टेंथ भी आपका बेसिक स्ट्रक्चर है, अगर इंटर में उतनी अच्छी आपकी पकड़ भी नहीं है, तो आप इसे बहुत आसानी से ही बना सकते हैं मेरे द्वारा बताए गए मेथड के द्वारा, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़े, हो गया, चलिए ठीक है। देखिए मृत्युंजय चौबे जी लिखते हैं good morning sir, good morning, good morning. चलिए आगे, चलिए क्वेश्चन नंबर, हाँ देखिए क्वेश्चन नंबर चार आया है, चार है, कहता है एक आयन पर माइनस एक आवेश है तो इसमें अठारह इलेक्ट्रॉन है, तो बीस न्यूट्रॉन और इसकी द्रव्यमान संख्या क्या होगी। देखिए यहाँ इसे आप बहुत ही आसानी से बना सकते हैं, आप इसे बहुत आसानी से बना सकते हैं। देखिए द्रव्यमान संख्या बराबर आपका क्या होता है, द्रव्यमान संख्या द्रव्यमान संख्या, द्रव्यमान संख्या Z बराबर आप क्या लिखते हैं, numbers of proton, numbers of proton plus में नंबर्स ऑफ न्यूट्रॉन, यानी कि P प्लस में आपका क्या होता है, N होता है, Z बराबर, ठीक है। इस प्रश्न में देखिए आपको न्यूट्रॉन तो दिया है, यानी कि इसका मान क्या हुआ है, दिया हुआ है, प्रोटॉन है नहीं। तो देखिए अगर कोई भी ऐसा एटम है, यानी कि कोई भी ऐसा एटम है, अगर ये ए है और ये क्या है बाबू, बी है, ठीक है। तो अब देखिए अगर ये इलेक्ट्रॉन का यदि ये त्याग करेगा, अगर ए इलेक्ट्रॉन को त्याग करता है तो ए पर जो कैसा आवेश आएगा बताइए, पॉजिटिव, और बी पे कैसा आएगा, निगेटिव आएगा। अब देखिए इसे आप क्या कहते हैं, धनायन कहते हैं, धनायन कहते हैं, और इसे आप क्या कहते हैं, ऋणायन, ठीक है। क्या कहते हैं बाबू, ऋणायन कहते हैं। कहने का मतलब कि ये आपका हो जाएगा एनायन और एनायन, और ये क्या हो जाएगा बाबू, केटायन, ठीक है। इस प्रश्न में देखिए अगर, अगर मान लेते हैं कि एक्स एक तत्व है, ठीक है, जिसमें माइनस वन आवेश है, माइनस क्या है बाबू, वन आवेश है। कहने का मतलब कि यह एक इलेक्ट्रॉन क्या किया है, ये एक्सेप्ट किया है, यानी कि ये स्वीकार किया है, एक इलेक्ट्रॉन को ये क्या किया है, प्राप्त किया है, ठीक है। एक इलेक्ट्रॉन को क्या किया है बाबू, प्राप्त किया है। तो अब देखिए एक इलेक्ट्रॉन को जब प्राप्त किया है तो इसकी जो है इलेक्ट्रॉन की जो संख्या हो जाएगी, इलेक्ट्रॉन की संख्या, इलेक्ट्रॉन की संख्या जो हो जाएगी, एक तो ही प्राप्त किया है, लेकिन मूल इसमें कितना हो जाएगा, सत्रह, मूल इसमें कितना हो जाएगा, सत्रह, यानी कि अठारह माइनस के आप क्या कर देंगे, एक, यानी कि देखिए सत्रह इसमें क्या हो गया, इलेक्ट्रॉन, सत्रह क्या हो गया बाबू, इसमें इलेक्ट्रॉन हो गया, यानी कि यह एक इलेक्ट्रॉन के यह क्या किया है बाबू, यह प्राप्त किया है, यानी कि ये एक ऋणी है, यानी कि एक कर्जदार है एक इलेक्ट्रॉन का, ठीक है। तो अब देखिए इसमें इसका मूल इलेक्ट्रॉन पहले कितना हो जाएगा, सत्रह हो जाएगा। तो आप जानते हैं कि किसी भी एटम में, किसी भी एटम में जानते हैं कि numbers of proton numbers of electron की क्या होती है, बराबर होती है। यानी कि आप कह सकते हैं कि जब सत्रह इलेक्ट्रॉन है तो इसमें प्रोटॉन भी कितना हो जाएगा, सत्रह, यानी कि P बराबर भी यहां से कितना हो जाएगा, सत्रह हो जाएगा। यानी कि देखिए पहले से N आपको अवेलेबल है, यानी कि सत्रह, यानी कि इन दोनों को जोड़ देंगे आप तो आपको कितना हो जाएगा, सैंतीस, यानी कि द्रव्यमान आपका हो जाएगा कितना बाबू, सैंतीस। तो इस तरह से आपका ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। यदि इसमें कहता कि एक धनायन है तो इसमें से आप क्या करते, क्या करते हैं, यहां से एक निकालते और निकालने के बाद फिर यहां से P प्लस में N को आप क्या करते, यहां से द्रव्यमान संख्या निकाल लेते, यानी कि Z यानी कि द्रव्यमान संख्या आपका कितना हो जाएगा, सैंतीस हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, करेक्ट। क्लियर? सिया राम चौहान लिख रहे हैं गुड मॉर्निंग सर, अभी तक आप सोए ही हैं।
अच्छा, न्यूमेरिकल का बहुत फास्ट पढ़ाते हैं। आ, कोई बात नहीं है, ऐसा बात नहीं है, न्यूमेरिकल तो आदमी पढ़ाता ही है शुरू से, और फास्ट की कोई बात नहीं है। आप ही सोचिए, जब आप जनरल कंपटीशन में आ गए हैं तो आपके पास समय की क्या हो जाती है, बहुत लिमिट हो जा, मतलब कमी हो जाती है, क्योंकि आप कोई भी एग्जाम फेस करते हैं, हंड्रेड क्वेश्चन जो रहता है कितना में, सिक्सटी मिनट में, यानी कि एक मिनट से भी कम सेकेंड, यानी कि फोर्टी सेकेंड से भी कम सेकेंड रहता है, ठीक है। तो चलिए आगे चलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पर जो है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, कहता है विनेगर इसका सामान्य नाम। देखो बाबू, सिरका नाम सुने हो ना, किसका जी? सिरका का। सिरका वही सिरका जो फास्ट फूड या फिर अन्य जो है खाद्य सामग्रियों में फ्लेवर को क्या करने के लिए, बदलने के लिए किया जाता है, वही सिरका है। इसमें रहता क्या है, वही पूछ रहा है कि आखिर इसका सामान्य नाम जो है क्या है। तो देखिए इसमें क्या रहता है, पांच परसेंट वाटर, पंचानवे परसेंट एसिटिक एसिड, यानी कि यहां से देखिए आपका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ए क्या हो जाएगा बाबू, सही हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा इसमें, सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, कहता है कि प्रतिरोधों के निरपेक्ष मापन के लिए किस पद्धति का उपयोग किया जाता है, ठीक है। तो देखिए सभी जो आपको इंस्ट्रूमेंट दिया हुआ है इसमें देखिए कहता है एब्सोल्यूट मेजरमेंट ऑफ रेजिस्टेंस, यानी कि एकदम पूरी तरह से निरपेक्ष, पूरी तरह से निरपेक्ष, यानी कि थोड़ा सा भी एरर नहीं, थोड़ा सा भी क्या बाबू, एरर नहीं। अब देखिए इसमें क्या है कि आपको जो इंस्ट्रूमेंट दिया है ओम मीटर, ओम मीटर से भी रेजिस्टेंस मापा जाता है, लेकिन इसमें क्या होता है कि सिग्नल, सॉरी मैग्नेटिक फ्लक्स या कुछ मैग्नेटिक रीजन जैसे ही इसका चेंज होता है ये इंस्ट्रूमेंट उतना ढंग से काम नहीं करता है, तो ये इसको हम लोग एब्सोल्युटली नहीं कहते हैं। दूसरा देखिए Wheatstone bridge, Wheatstone bridge से अज्ञात प्रतिरोध मापा जाता है। क्या मापा जाता है बाबू? अज्ञात प्रतिरोध, अननोन रेजिस्टेंस। कहने का मतलब कि अगर देखिए इस डायग्राम को यहां से अगर ये दिया हुआ है, यहां पे एक लगा लीजिए, ये P Q R S, P Q R S, ठीक है। अगर इसमें Q को आप अज्ञात मान लेते हैं, Q को क्या मान लेते हैं, अज्ञात, तो सिंपली दोनों को गुना करके यानी कि Q इंटू आर बराबर लिखा जाता है P इंटू क्या बाबू, S, P इंटू में क्या S, यानी कि Q बराबर आप लिख सकते हैं, यहां से Q बराबर लिख सकते हैं आपका पी एस बटे में क्या हो जाएगा आर, यानी कि Q से आप अज्ञात प्रतिरोध क्या करते हैं, निकालते हैं। Q से आप क्या निकालते हैं बाबू, अज्ञात प्रतिरोध, यानी कि व्हीटस्टोन ब्रिज से आप क्या क्या कर सकते हैं, क्या कर सकते हैं, अननोन रेजिस्टेंस, यानी कि अज्ञात प्रतिरोध निकालेंगे। लेकिन देखिएगा यानी कि अगर कोई क्वेश्चन में यदि इस विधि का लोरेंज का नहीं चर्चा किया हो, लोरेंज का क्या किया हो, चर्चा नहीं किया हो, ठीक है, तो हम लोग इस बी नंबर ऑप्शन को लेके क्या कर जाएंगे, बढ़ जाएंगे। लेकिन जब लोरेंज दिया हो, जब लोरेंज वहां पे क्या दिया हो, इसका दिया हो ऑप्शन में, तो हम लोग इस ऑप्शन को नहीं टिक कर, यानी कि एब्सोल्यूट जो रेजिस्टेंस होगा इस से हम लोग मापेंगे, इस इंस्ट्रूमेंट से, यानी कि लोरेंज जो है, लोरेंज इंस्ट्रूमेंट प्रिंसिपल पर एक आधारित एक इंस्ट्रूमेंट है जिसे एब्सोल्यूट टेम्परेचर क्या की जाती है, मापी जाती है। यानी कि यहाँ पे देखिए व्हीटस्टोन ब्रिज भी कुछ हद तक सही है, इसको काटा नहीं जा सकता है, लेकिन जब देखिए जब आपको लोरेंज जब यहाँ पे आ गया तो इस बी ऑप्शन को हम लोग नहीं ट्रीट कर सकते हैं, यानी कि मुझे मानना क्या होगा, जो है ऑप्शन नंबर डी को क्या मानना होगा, सही मानना होगा। यदि ये नहीं दिया रहता, ये नहीं रहता तो हम लोग ऑप्शन नंबर बी को क्या कर लेते, करेक्ट कर लेते, ठीक है। यानी कि इन इन चारों से देखेंगे, यानी ये सब से हम लोग रेजिस्टेंस ही मेजर करते हैं, लेकिन रेजिस्टेंस मेजर करने के साथ साथ ओम मीटर में गड़बड़ी रहती है, उतना साफ जो है नहीं आता है। व्हीटस्टोन ब्रिज से जो है कुछ हद तक ठीक भी रहता, कुछ हद तक बहुत, यानी कि निन्यानवे पॉइंट नाइन नाइन परसेंट तक सही है, लेकिन एक परसेंट का वेरिएशन हो सकता है। इसका एक ये फायदा है कि आप अज्ञात प्रतिरोध भी ज्ञात कर सकते हैं। उसके बाद जो डी नंबर ऑप्शन है ये पूरे एब्सोल्युटली जो है रेजिस्टेंस को मेजर किया जाता है, यानी कि इस, इस ऑप्शन का हम लोग को सही आंसर हो जाएगा वो डी इसका क्या होगा, करेक्ट होगा, ठीक है। यदि ये ऑप्शन नहीं रहता तो हम बी को क्या कर सकते थे, ट्रीट कर सकते थे। यदि हमें डी नहीं रहता तो हम बी को क्या ले सकते थे, क्या ले सकते थे बाबू यहां पर, किसको, बी को हम लोग करेक्ट कर सकते थे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट। नहीं बाबू क्या कह रहे हैं, नहीं बाबू देखो ए नहीं होगा इसलिए ना कि ए में क्या होगा ना कि जब आप मेजर करेंगे ना तो ये एग्जैक्ट नहीं आता है। जैसे कहने का मतलब है कि एक डॉक्टर हो, देखिए दो टाइप के डॉक्टर, एक डॉक्टर वैसा जिसके पास आप जाते हैं तो बीमारी का सही पता नहीं चलता है, और एक ऐसा डॉक्टर जो पूरी तरह से आप जाने के बाद आप के बीमारी को सही आइडेंटिफाई कर देता है, बता देता है कि देखो ये तुमको ये बीमारी हुआ है। तो ये जो लॉरेंज विधि है ना बाबू मेथड, ये वो इंस्ट्रूमेंट है और वो डॉक्टर है जो पूरी तरह से जो है एकदम एग्जैक्ट बताता है, यानी कि सही है, एकदम सही। अगर ये नहीं रहता बाबू, देखिए ये कह रहे हैं यहाँ पंकज कुमार कि आंसर बी, देखिए आंसर बी होता तब जब ये ऑप्शन नंबर डी में ये लॉरेंज नहीं लिखा रहता तब। हम तो कह ही रहे हैं कि बी हम लोग लेते हैं, लेकिन देखिए बाबू जब इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में जब आप पढ़ेंगे तो ये जो व्हीटस्टोन ब्रिज है ना, यहाँ पे ये जो है फेल कर जाता है, यानी कि लॉरेंज का हम लोग क्या कर लेते हैं, यूज कर लेते हैं, ठीक है। अगर यहां से अगर इसको हटा दिया जाए इसको, तो ये बी नंबर ऑप्शन को आप क्या कर सकते हैं, ट्रीट कर सकते हैं, ठीक है।
पंकज कुमार कह रहे हैं न्यूमेरिकल समझ में नहीं आता है। नहीं आता है तो ध्यान दीजिए, आपके पास कोई भी यदि हमारे साथ बने रहिए एग्जाम तक जो है हम आपको सिखा देंगे, एकदम डेफिनेटली ये सिखा देंगे। सब दिन दो तीन न्यूमेरिकल रहेगा हर चैप्टर से, और हमारे संस्थान में चल भी रहा है न्यूमेरिकल के लिए स्पेशल बैच, आप आके ज्वाइन भी कर सकते हैं। सर जी ऑफलाइन कराए क्लास। देखिए वीरेंद्र रॉय लिख रहे हैं राइट आंसर ए होगा। नहीं बाबू, देखिए प्रश्न में क्या दिया है, निरपेक्ष मान कहता है, एब्सोल्यूट एकदम पूरी तरह से करेक्ट कहता है, यानी कि एक भी वेरिएशन नहीं, यानी कि वो ये जानना चाहता है कि टू ओम है तो टू ओम, two point nine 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 नहीं, ठीक है। अगर इसे मेजर आप करेंगे ओम से तो वो पूरे टू नहीं होता है, एग्जैक्ट नहीं होता है बाबू। मैं आपको ये बात कई बार रिपीट कर चुका हूं कि देखिए अगर ये नहीं रहता, इसमें लोरेंज नहीं रहता तो यहां से यानी कि काफी हद तक शुद्ध जो है व्हीटस्टोन ब्रिज मेजर करता है, लेकिन जब यहां पे दिया हुआ है तो हम इसे क्यों ट्रीट करेंगे, इसे हम जो है क्यों आप जो है ट्रीट करेंगे। देखिए लोरेंज बता देते हैं, एक ऐसा मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट है, ऐसा मेथड है जो किसी भी किसी भी खास करके मैग्नेटिक फील्ड में किसी वायर को ले जाएं जिसमें करंट फॉलो कर रही है, उसमें यदि आपको मेजर करना है रेजिस्टेंस तो इस लोरेंज मेथड का हम लोग क्या करते हैं, यूज करते हैं, ठीक है। लोरेंज देखिए क्या कहते हैं, बहुत फास्ट पढ़ाते हैं, डाउट रह जाता है। देखिए सर गूगल सर्च किए तो ए देता है। देखिए मैं आपको कह रहा हूं कि इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में आपको ये जो ऑप्शन नंबर डी इसका क्या है, सही है, और ये बिल्कुल ही सही है, इसमें कोई डाउट नहीं है बाबू, कोई डाउट नहीं है। नीति कुमारी कर रहे हैं सर प्लीज डिफाइन जो लोरेंज मेथड। देखिए लोरेंज मेथड में क्या है, लोरेंज मेथड में हम लोग क्या करते हैं, ये अनेकों इनका जो एक्सपेरिमेंट है, ठीक है, अनेक फील्ड में है, लेकिन इसमें लोरेंज मेथड में क्या होता है कि जब एक करंट, जब एक वायर को जब आप इसमें करंट को क्या कर रहे हैं, फॉलो करा रहे हैं, तो अगर बीच, अगर साइड वाले एरिया में यानी कि मैग्नेटिक फील्ड भी है, सपोज कीजिए कि यहाँ पर ये मैग्नेटिक फील्ड भी है, ये आपको ये आउटवर्ड ये इनवर्ड, तो इस केस में भी रेजिस्टेंस का वेरिएशन क्या होगा, नहीं होगा, यानी कि पूरी तरह से एब्सोल्युटली करेक्ट होगा, ठीक है बाबू। तब जाके इसे हम लोग लॉरेंज मेथड कहते हैं, यानी कि यहाँ की ऑप्शन नंबर डी आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कि निम्नलिखित में से किस पर सकारात्मक या नकारात्मक जो है चार्ज हो सकता है। कहने का मतलब है कि एक ऐसा इसमें पार्टिकल्स बताना है जिस पे पॉजिटिव और निगेटिव दोनों चार्ज हो सकती है। देखिए बाबू इलेक्ट्रॉन को आप जानते हैं कैसा होता है, निगेटिव चार्ज। देखिए होल्स क्या होता है, होल्स, होल्स ये एटम हो गया आपका, ये एटम हो गया। अब यहाँ से जब ये इलेक्ट्रॉन निकल के यहाँ पर आ जाता है तो जो रिक्त स्थान जो बच जाता है बाबू, रिक्त स्थान, यानी कि यहाँ पे जो रिक्त स्थान बच जाएगा, इसी रिक्त स्थान को आप क्या कहते हैं, होल्स कहते हैं। ये प्रोटॉन्स के जो है इक्विवेलेंट होता है। ये प्रोटॉन्स के क्या होता है बाबू, इक्विवेलेंट होता है। कहने का मतलब कि जो होल्स पर जो चार्ज होगा वो कैसा होगा, पॉजिटिव, यानी कि इलेक्ट्रॉन के हम, सॉरी प्रोटॉन के हम लोग क्या मानते हैं, इक्विवेलेंट मानते हैं, ठीक है। तो ये निगेटिव हो गया और ये क्या हो गया आपका पॉजिटिव। अब देखिए न्यूट्रॉन, न्यूट्रॉन पर आप जानते हैं कोई चार्ज क्या होता है, नहीं होता है, नहीं पॉजिटिव और नहीं क्या बाबू निगेटिव। लेकिन देखिए आयरन एक ऐसा आपका एलिमेंट है जो दोनों ही तैयार करता है, अपने पास दोनों ही रखता है, यानी कि पॉजिटिव और निगेटिव क्या बाबू दोनों ही रखता है। यानी कि देखिए ये जो आपका आयरन है, आयरन आयरन ये दोनों ही, यानी कि एक जगह आपको ये एफ ई टू प्लस यानी कि एफ ई टू प्लस या एफ ई थ्री प्लस का काम करता है। लेकिन जब यही जब क्रस्ट में जहां रहता है, क्रस्ट कहने का मतलब कि जब भूपर्पटी के बात में हम लोग करते हैं, वहां पर जो है ये आयरन जो है अपना कैसा निगेटिव आयन बनाता है, यानी कि आपका जो आयरन हो जाएगा पॉजिटिव और निगेटिव क्या हो जाएगा दोनों। लेकिन ये इलेक्ट्रॉन निगेटिव होल्स आपका क्या हो गया पॉजिटिव, और न्यूट्रॉन पर कोई चार्ज नहीं, यानी कि ये किसी भी प्रकार का ये चार्ज नहीं बनाता है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अच्छा ठीक है भाई, थैंक यू। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर देखिए, पृथ्वी के लिए गुरुत्वाकर्षण के कारण त्वरण का मान क्या होगा, यानी कि ये बात कर रहा है किसके बाबू, गुरुत्वीय त्वरण की, गुरुत्वीय त्वरण की बात कर रहा है जी की। तो जी आप जानते हैं मैक्सिमम, मैक्सिमम कहाँ होता है, ध्रुव पर। कहाँ होता है बाबू, ध्रुव पर, जिसको आप पोल कहते हैं, ठीक है, मैक्सिमम होता है यहाँ पर, ठीक है। ये आपका जो अर्थ का, ये जिसमें हम लोग निवास करते हैं, एक तरह से यह क्या है, ध्रुव है ना, ध्रुव है, जहां जी की मैक्सिमम वैल्यू ये क्या होगा बाबू आपका, यहां से 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। अब देखिए नेक्स्ट यहां से जी का मिनिमम वैल्यू, जी का मिनिमम वैल्यू आप जानते हैं कहाँ, विषुवत रेखा पर, विषुवत रेखा पर, और जी बराबर शून्य हो जाता है कहाँ बाबू, पृथ्वी के केंद्र पर, कहाँ जी, केंद्र पर हो जाता है, ठीक है। और एक चीज और यहां से आपको मैं बताता हूं जी के बारे में। जी अगर जी आपको निकालना है यहाँ से तो जी के लिए एक फार्मूला होती है जी बराबर जी एम ई बटे में क्या बाबू, आर स्क्वायर, ठीक है। या एक और जी लिखते हैं आप, जी एम ई बटे में हाइट के साथ आर प्लस में एच का क्या बाबू, होल स्क्वायर लिखते हैं, ठीक है। आर जो होती है, आर ये पृथ्वी की क्या होती है, त्रिज्या होती है, और एम ई यानी कि पृथ्वी का क्या होता है बाबू, द्रव्यमान होता है। और जी आप जानते हैं जो सार्वत्रिक गुरुत्वीय नियतांक यानी कि यूनिवर्सल ग्रेविटेशन कांस्टेंट 6.67 10 के पावर माइनस इलेवन न्यूटन मीटर स्क्वायर पर केजी पावर क्या हो जाएगा बाबू, माइनस टू, ठीक है। यानी कि इस तरह से आपका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, भूमध्य रेखा की तुलना में ध्रुवों पर क्या होता है, अधिक होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा यहां से आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट कहता है जीवाणुओं के नाश के लिए किस गैस का प्रयोग किया जाता है। देखिए आप बिरंजक चूर्ण का नाम सुने हैं, बिरंजक चूर्ण का नाम सुने हैं, इसमें क्या रहती है, क्लोरीन। तो इस तरह से यानी कि जो भी कुछ हम आप हम आपसे क्षमा चाहते हैं, हमारे कुछ टेक्निकल एरर हो जाने के कारण ये बीच में आपकी जो है लाइफ जो है रुक गई, हम लोग आपसे क्षमा चाह आप लोगों से क्षमा चाहते हैं, ठीक है। और कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम हो गए थे जिसके कारण जो है बीच में ब्रेक करना पड़ा एक सेकेंड के लिए। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखिए यहाँ से, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट कहता है कि वसा को पचाने में मदद करने वाला पीत द्रव किससे स्रावित होता है। देखिए इस प्रश्न में कहता है फैट को पचाने के लिए पीत द्रव स्रावित होता है किससे बाबू, लीवर से। किससे, लीवर से। इसे एंजाइम निकलती है, एंजाइम निकलती है जो हमारे फैट को क्या करती है, वसा को क्या करती है, तोड़ करके जो है छोटा छोटा कर देती है, यानी कि विभिन्न खंडों में उसे पाचन युक्त बना देती है, ठीक है। आप जानते हैं अग्नाशय, अग्नाशय से क्या निकलती है, इंसुलिन। इंसुलिन जो ब्लड में, ब्लड में शुगर के लेवल को, शर्करा के मात्रा को, शर्करा के मात्रा को, मात्रा को नियंत्रित करती है, नियंत्रित करती है, ठीक है। यानी कि इसका ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, एक्सोबायोलॉजी में निम्नलिखित में से किसका अध्ययन किया जाता है?
Exobiology, which of the following is the study in the exobiology. देखिए ऑप्शन नंबर ए कहता है कि जीवित जीवों की बाहरी विशेषताएं, बी पृथ्वी की सतह पर जीवन, सी वायुमंडल की बाहरी परतों पर जीवन और डी बाहरी ग्रहों और अंतरिक्ष में जीवन। यानी कि जब हम लोग बाहरी ग्रहों और अंतरिक्ष में जीवन का अध्ययन करते हैं उसे हम लोग क्या कहते हैं बाबू? एक्सोबायोलॉजी कहते हैं। ठीक है, और आप जानते हैं बाहरी ग्रह में कौन कौन आता है? बाहरी ग्रह में कौन कौन आता है? बाहरी ग्रह में कौन कौन आता है? बृहस्पति, बृहस्पति, बृहस्पति के बाद आपका क्या हो जाएगा? नेपच्यून, नेपच्यून, यूरेनस, यूरेनस, शनि, ये सब क्या है बाबू? बाहरी ग्रह है। ठीक है, और आंतरिक में आप जानते हैं सोम मंगल बुध, सोम मंगल क्या बुध, ये सब आंतरिक है। यानी कि जब हम लोग बाहरी प्लानेट के बारे में यानी कि आउटर प्लानेट के बारे में जब स्टडी करते हैं और उसके बाद जो अंतरिक्ष में जो लाइफ स्टाइल होती है उसे हम लोग क्या कहते हैं? एक्सोबायोलॉजी कहते हैं। यानी कि ऑप्शन नंबर डी इसका क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखिए, पेड़ों के छालों पर उगने वाले फफूंद को क्या कहते हैं? पेड़ों के छाल पर, किस पे बाबू? पेड़ों के छाल पर। देखिए ये सेक्सीकोलस जो होता है एक तरह से यानी कि hard surface, hard, hard surface, कठोर सतह, कठोर सतह, ये सब लाइकेन से जुड़ा हुआ है। ठीक है, तो इस जगह पर उत्पन्न होता है सेक्सीकोलस। लेकिन ऑप्शन नंबर बी में कहता है जूफिलम, सी में कार्टिलस। तो देखिए कार्टिकोलस जो होता है बाबू, कार्टिकोलस, ये यानी कि पेड़ का जो है, पेड़ अगर ये सपोज कीजिए कि ये पेड़ है, यहाँ ये पेड़ है, तो इसमें आप देखे होंगे इस गैप गैप में जो है डस्ट पार्टिकल आ जाता है, डस्ट पार्टिकल। ठीक है, और हरा हरा जो है एक छोटा छोटा भाग यहाँ पर उत्पन्न हो जाता है, यही जो है आपका किस क्या है बाबू? कॉर्टिकलस। यानी कि पेड़ों के छालों पर उगने वाले फफूंद को हम लोग क्या कहते हैं? कॉर्टिकलस कहते हैं। क्या कहते हैं हम लोग जी? कॉर्टिकलस कहते हैं। ठीक है, तो इस तरह से आपका ऑप्शन नंबर सी इसमें क्या हो जाएगा? करेक्ट। चलिए नेक्स्ट कहता है टीएमवी। देखिए टीएमवी कुछ नहीं, बस इसके बारे में आप लोग पहले से भी जानते होंगे। यहां से टीएमवी, टी मतलब क्या? Tobacco, tobacco mosaic, mosaic virus, बस यही तो इसका फुल फॉर्म होता है। यानी कि अठारह सौ बानवे में आप जानते हैं यूनेस्को के द्वारा जो है इसका क्या किया गया था, खोज किया गया था। यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसमें आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। टीएमवी का फुल फॉर्म होता है टोबैको मोज़ेक वायरस। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट भोजन में विटामिन के कमी के कारण रोग होता है। कौन सा रोग होता है भोजन में विटामिन के कमी के कारण? यहां से देखिए, इसमें कहता है बेरी बेरी, ब्यूनोमोनिया और यहाँ गठिया, अर्थराइटिस और पक्षघात। देखिए यहाँ पे आपका हो जाएगा क्या बाबू? बेरी बेरी, ठीक है। कौन सा? बेरी बेरी। आप जानते हैं विटामिन कौन सा? बी वन। इसके कमी के कारण जो है आपको रोग होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए आपका क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। गठिया, अर्थराइटिस, यूरिक एसिड हो जाएगा, यानी कि आपके ब्लड में जब यूरिक एसिड का मात्रा बढ़ जाएगा तो अर्थराइटिस और पक्षघात। ये आप जानते हैं कि जब शरीर का कोई भी अंग एक खास समय में जहां ब्लड सर्कुलेशन रुक जाता है तो वहां पे पैरालिसिस मार देता है। क्या मार देता है बाबू? पैरालिसिस मार देता है, ठीक है। यानी कि ऑप्शन नंबर यहां से इसका ए क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखिए, कहता है कि सूक्ष्म जीवों से युक्त पदार्थ का जमना एक प्रक्रिया जिसके कार, कार्य क्या है। यानी कि देखिए जब हम लोग कोई खाद्य पदार्थ को ज्यादा दिन तक यदि रखना रहता है, यानी कि चलाना रहता है, तो उसे ले जाके कहाँ रख देते हैं? रेफ्रिजरेटर में, फ्रिज में रख देते हैं। फ्रिज में क्यों रख देते हैं? क्योंकि वहां पे जो बैक्टीरिया का जो बढ़ने का जो रेट है वो क्या हो जाती है? कम हो जाती है, बहुत ही क्या हो जाती है? कम हो जाती है, ठीक है। यानी कि इसमें सीधे इस सवाल का सही आंसर हो जाएगा, यानी कि कीटाणु, ऑप्शन नंबर कौन सा है यहाँ बाबू? ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा? करेक्ट। इसमें देखिए कह रहा है कि जीवाणुओं के विकास की गति क्या हो जाती है? धीमी हो जाती है। क्या हो जाती है? धीमी, यानी कि स्लो हो जाती है। क्या हो जाती है बाबू? स्लो हो जाती है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा यहाँ पर? करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, कहता है डबल ब्रेड के निर्माण में किस कवक का उपयोग किया जाता है? डबल ब्रेड, देखिए डबल ब्रेड आप जानते हैं, डबल ब्रेड जिसको आप क्या कहते हैं, सिंपल ब्रेड भी कहते हैं, काफी सॉफ्ट होता है, मुलायम होता है। इसमें कहता है कि बताइए क्या रहता है कि यह जो इसके उपागय नहीं होगा बाबू, यहाँ पर उपागय नहीं होगा, यहाँ पर एक मिनट, उपयोग हो जाएगा। क्या हो जाएगा? उपयोग। यानी कि डबल ब्रेड के निर्माण में किस कवक का उपयोग किया जाता है? देखिए यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए यानी कि सचरायस जो है, सच सचरायस जो है एक ऐसा कवक है, ये कवक जो इसे काफी मुलायम बना देता है, हम लोग इसी में इसका क्या करते हैं, प्रयोग करते हैं, ठीक है, डबल ब्रेड बनाने में। पेनिसिलियम देखिए, पेनिसिलियम के बारे में, पेनिसिलियम देखिए कहाँ पाया जाता है, जैसे सरी गली सब्जी हो गया, सरी गली, सरी गली गली सब्जी हो गया, सब्जी, या फिर सड़ा हुआ चमड़ा का, चमड़े के बाहरी आवरण सड़ा हुआ हो, उसके ऊपर पाया जाता है कौन सा, पेनिसिलियम पाया जाता है। एसीटोबैक्टर यानी कि जो जैविक खाद होता है बाबू, जैविक खाद, जैविक खाद, इसमें देखिए जैविक खाद में क्या होता है कि अल्कोहल से, अल्कोहल से एसिटिक एसिड में, एसिटिक एसिड में परिवर्तन लाने के लिए यह जो है कवक क्या है, जिम्मेवार है, जिसका नाम है एसिटोबैक्टर। और एस्पिरिजिल, एस्पिरिजिल जो है एक शंकुधारी फफूंद है। कैसा है बाबू? एक शंकुधारी फफूंद है जो सीधे ही जो है, यानी कि यह एक असेक्सुअल है, कहीं पर अगर होता है तो इसके बाद इसमें कोई बढ़ोतरी क्या होती है? नहीं होती है। यानी कि सत्रह नंबर यानी कि डबल ब्रेड के निर्माण में सचराइमस जो है फंगी का यानी कि कवक का क्या किया जाता है? प्रयोग किया जाता है। यानी कि ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा यहाँ से? करेक्ट हो जाएगा। देखिए चलिए नेक्स्ट, सर्पदंश का प्रभाव शरीर के किस अंग पर सबसे पहले? देखिए सबसे पहले जो है आपका जो ब्लड जो सर्कुलेशन है वो क्या हो जाता है? गड़बड़ा जाता है, यानी कि इसे स्टॉप कर देता है, रोकने लगता है। इसके कारण आप देखे होंगे जब किसी को सांप काटता है तो उसके जो शरीर होता है यानी कि उस पर जो है नीला धब्बा हो जाता है। क्या हो जाता है बाबू? नीला धब्बा हो जाता है। ठीक है, ये सर्कुलेटरी सिस्टम यानी कि यहाँ पर इस ब्लड को लेकर के पूरी तरह से डिस्ट्रॉयड करने लगता है। ठीक है, अब देखिए पहला जो है इसका रक्त संचरण जो है क्या हो जाता है बाबू? गड़बड़ा जाता है। और सबसे अंतिम क्या हो जाता है? फेफड़ा। फेफड़ा को पूरी तरह से यह जाम कर देता है, लॉक कर देता है, जिसके कारण देखते होइएगा कुछ समय के बाद जब इसे एंटीडोज यानी कि दवा नहीं दी जाती है तो क्या हो जाता है उसे, देखिए नहीं बाबू, यहाँ से सर्कुलेटरी सिस्टम हो जाएगा फर्स्ट में जो है, यहाँ पे आपका आंसर हो जाएगा कौन सा? सर्कुलेटरी सिस्टम फर्स्ट हो जाएगा आपका, और बाद में अंत में क्या हो जाएगा? फेफड़ा हो जाएगा। इसे बाद में क्या करता है कि फेफड़ा को जाम कर देता है, जिसके कारण श्वसन की दर में बहुत प्रॉब्लम हो जाती है, कमी आ जाती है, बस वहां से क्या निकलने लगता है? झाग निकलने लगता है। ठीक है, यानी कि इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर क्या बाबू? सी। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट निम्नलिखित में से कौन सा अधिकतम ऑक्सीजन देता है? देखिए फाइटोप्लैंक्टन। आप जो समुद्री जो पानी होता है, समुद्र का जो समुद्र का पानी होता है, आप देखे होंगे उसमें नीले नीले ऊपर जो है हल्का, ये फाइटोप्लैंक्टन एक तरह का शैवाल है। कैसा है बाबू? शैवाल है, जो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में माहिर है, यानी कि बहुत तेजी से प्रकाश संश्लेषण करता है, और इसमें क्लोरोफिल की मात्रा बहुत क्या होती है? भरपूर होती है। और जब क्लोरोफिल की मात्रा भरपूर होती है, जब प्रकाश संश्लेषण करेगा तो ऑब्वियसली है ऑक्सीजन का मान क्या होगा इसमें बहुत ज्यादा निकलेगा। और इस तरह से यानी कि हमारे इस इकोसिस्टम को यानी कि पारिस्थितिकी तंत्र को अनुकूल बनाने में काफी क्या है जो है मदद रखता है। यानी कि ऑप्शन नंबर यहां से आपका अब क्या हो जाएगा, डी क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा, फाइटोप्लैंक्टन। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट कहता है कि मानव त्वचा क्या है। यानी कि देखिए कार्टिलेज, कार्टिलेज, ठीक है, कार्टिलेज उपास्थि जिसको आप कहते हैं, उपास्थि क्या कहते हैं बाबू, उपास्थि। ठीक है, तो उपास्थि में देखिए आपको जैसे कान की हड्डी, नाक की हड्डी, या जो सॉफ्ट पार्ट जो होता है ये आपका क्या है, उपास्थि है जो है। यह एक अंग है। एक में कहता है एक कोशिका नहीं, बी में कहता है एक ऊतक नहीं, और डी में कहता है इनमें से कोई नहीं नहीं। ये एक तरह से आपका ऑर्गन्स हो जाएगा, नहीं कि ऑप्शन नंबर सी इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। ओके, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा कोशिका ऑर्गेनल केवल पादप कोशिका में? देखिए एक प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछता है कि बताइए एक डिफरेंस जो जंतु कोशिका और मानव कोशिका, सॉरी जंतु कोशिका और पादप कोशिका में दोनों में एक अंतर बताइए। बहुत ही जो है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और कई बार एग्जामों में पूछा गया है और पूछा भी जाएगा। देखिए ये जो आपका जो सेल वाल है ना बाबू, ये सेल वाल ये केवल पादप में होती है। किसमें होती है? पादप में। यानी कि कोशिका भित्ति जो होता है, कोशिका भित्ति ये केवल पौधों में होती है। किसमें होती है जी? पौधों में होती है, पौधों में। ये जंतु में नहीं होता है, ये केवल पौधों में ही होता है। ये किसकी बनी होती है? सेलुलोज की, सेलुलोज की बनी होती है। किसकी बनी होती है बाबू? सेलुलोज की। यानी कि ऑप्शन नंबर यहां से आपका बी क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। माइटोकॉन्ड्रिया आप जानते हैं, इसे आप क्या कहते हैं? कोशिका का पावर हाउस। क्या कहते हैं बाबू? पावर हाउस कहते हैं आप, ऊर्जा गृह कहते हैं किसको? माइटोकॉन्ड्रिया को, ठीक है। यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखिए नेक्स्ट कहता है कि सभी जटिल जानवरों के शरीर में मूल प्रकार के ऊतक होते हैं, कितने? देखिए जटिल कहने का मतलब कि एक ऐसा ऊतक जो बहुत कॉम्प्लेक्स हो, कॉम्प्लेक्स हो, एक में दस जो है आठ जो ऑर्गन्स क्या हो जुड़े हुए हैं, तो जो जंतु जो, जो होते हैं यानी कि जो एनिमल्स होते हैं उसमें कॉम्प्लेक्स जो है ये टिश्यू जो होते हैं वो कितने होते हैं बाबू? चार होते हैं, ठीक है। कितने होते हैं जी? चार होते हैं, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट कहता है निम्नलिखित में से किसमें विशिष्ट ऊष्मा का सबसे बड़ा मान है? देखिए विशिष्ट ऊष्मा क्या है? विशिष्ट, विशिष्ट ऊष्मा, विशिष्ट ऊष्मा, ठीक है। अगर एक सपोज कीजिए कि यह एक पदार्थ है, यह एक पदार्थ है, अब इसके एक डिग्री सेंटीग्रेड या एक केल्विन टेम्परेचर को बढ़ाने के लिए जितनी ऊर्जा की क्या होगी बाबू, आवश्यकता होगी, आवश्यक ऊर्जा, वही इसकी क्या कहलाएगी, विशिष्ट ऊष्मा कहलाएगी। तो सबसे ज्यादा किसका होता है बाबू, जल का होता है। कितना होता है जी, वन होता है। कॉपर के लिए जीरो पॉइंट जो है थ्री नाइन और सीसा के लिए जीरो पॉइंट वन टू और ग्लास जो है, ग्लास के लिए जीरो पॉइंट, ग्लास के लिए, ग्लास के लिए इसका मान जो होता है, ग्लास के लिए जीरो पॉइंट टू, ठीक है। यानी कि यहाँ पे सबसे आपका मैक्सिमम जो है स्पेसिफिक हीट यहाँ से किसका हो जाएगा बाबू, वाटर का हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, नेक्स्ट निम्नलिखित में से कौन से फोटोन के कण की प्रकृति का समर्थन करता है? देखिए फोटॉन्स, फोटॉन्स क्या है, फोटॉन्स, फोटोन्स। देखिए प्रकाश, प्रकाश की किरणें, आप कहते हैं ना कि प्रकाश जो है एक ऊर्जा का क्या है, रूप है। प्रकाश क्या है बाबू, ऊर्जा का रूप है। तो ऊर्जा जो है एक ऐसे बंडल यानी कि एक ऐसा पैकेट में क्या रहती है, बंधी रहती है। इसमें सपोज कीजिए इसमें एनर्जी है इस पार्टिकल्स में, इसी पार्टिकल्स को हम लोग क्या कहते हैं, फोटोन्स कहते हैं। क्या कहते हैं बाबू, फोटोन्स कहते हैं। क्या कहते हैं, फोटोन्स कहते हैं। ठीक है, अब देखिए कहता है किसका समर्थन करता है, किसका क्या करता है, समर्थन। तो आप पढ़े होंगे फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट, यानी कि जब किसी मेटल सरफेस पर, जब किसी मेटल सरफेस पर जब यहाँ प्रकाश की किरणें जब पड़ती है, जब प्रकाश की किरणें क्या होती है, पड़ती है, यानी कि यहाँ से सन रे यानी कि पड़ रहा है, तो इससे एक सर्टेन टाइम के बाद इससे क्या होती है कि इलेक्ट्रॉन का इमिशन होने लगती है। इस घटना को या इस प्रक्रिया को हम लोग फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट कहते हैं। यानी कि, यानी कि जो यहाँ पर जो इसकी इंटेंसिटी होगी यानी कि तीव्रता होगी वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल नंबर्स ऑफ क्या हो जाएगा, इलेक्ट्रॉन। यानी कि जितना नंबर्स ऑफ इलेक्ट्रॉन बढ़ेगा, यानी कि नंबर्स ऑफ इलेक्ट्रॉन का इमिशन ज्यादा, यानी कि ये कह सकते हैं हम कि यह फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट का क्या करता है, समर्थन करता है। फोटॉन्स कहने का मतलब कि यह एक ऐसा लाइट, लाइट का पार्टिकल जिसमें एनर्जी क्या रहती है, कंसिस्ट रहती है, उसे आप क्या कहते हैं, फोटॉन्स कहते हैं। यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट। कुछ प्लास्टिक ऐसे हैं जिसमें एक बार गर्म करने के बाद ढाला नहीं जा सकता। आप जानते हैं, यहां से आप नाम सुने होंगे ताप दृढ़ का, किसका जी, ताप दृढ़ प्लास्टिक। यानी कि एक बार जब वो तैयार हो गया, जैसे देखिए टीवी या रेडियो का जो कैबिनेट होता है, रेडियो का कैबिनेट होता है, कैबिनेट यानी कि जो कवर होता है वो सब ताप दृढ़ से बनाया जाता है। ठीक है, उसमें क्या रहता है कि उसे आप रिसाइकल नहीं कर सकते हैं। कहने का मतलब कि वो प्लास्टिक जिसे गर्म कर कर आप पुनः जो उपयोग नहीं कर सकते हैं, यानी कि वो उसको हीट से कोई क्या है प्रभाव नहीं पड़ता है, उसे कुछ जो है उसको लेना देना क्या है नहीं है। अच्छा ठीक है, क्वेश्चन नंबर 24 कर रहे हैं, ठीक है कर लेंगे हम लोग, ठीक है कर लेते हैं। तो यानी कि ये आपका ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। यानी कि थर्मोसेटिंग पॉलीमर, यानी कि एक ऐसा बहुलक है जो टेम्परेचर यानी कि तापमान इसको प्रभावित क्या करता है, नहीं करता है। ठीक है, आप देखिए पॉलीविनाइल क्लोराइड पीवीसी, पीवीसी में क्या होती है कि कुछ जब हाई टेम्परेचर जब दीजिएगा तो इसमें क्या आने ला, जो है चेंजिंग आने ला, आने लगती है, मतलब इसका बहुलक टूटने लगता है। लेकिन जो ये थर्मोसेटिंग है यानी कि ताप दृढ़ एक ऐसी प्लास्टिक है जिसको टेम्परेचर से इफेक्ट क्या होता है, नहीं होता है। यानी कि ऑप्शन नंबर ए इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, एक पीछे क्वेश्चन छूट गया, 24 कह रहे हैं, देख लेते हैं।
हाँ चलिए क्वेश्चन नंबर 24 कहता है कि मानव शरीर में जो पीएच का जो लिमिट है, पीएच का वो काम करता है। देखिए ऑप्शन नंबर ए कहता है 8.2 से 9, ये तो बिल्कुल ही नहीं होगा। 6 से 6.2 ये भी नहीं होगा। क्यों नहीं होगा हम बताते हैं। और देखिए 7 से 7 पॉइंट क्या 8 और डी में ये देखिए आप जानते हैं कि शरीर में बहुत सारे ऐसे ऑर्गन से उससे निकलने वाले जो स्रावन जैसे ब्लड हो गया, यूरिन हो गया, उसका पीएच का जो लेवल है, पीएच का लेवल वो सब इसी के अंदर क्या करता है, लाई करता है, यानी कि इसी के अंदर रहता है। जैसे देखिए यदि यूरिन की बात करें, यूरिन की पीएच की बात करें, यूरिन के पीएच की बात करें, यानी कि मूत्र की पीएच की बात करें, तो आप जानते हैं कितना 4.8 से लेकर कितना तक रखते हैं, 8.4 तक रखते हैं। दूसरा यदि खून की बात करें, खून की, तो इसके लिए कितना रखते हैं, 7.4 होता है, ठीक है। यानी कि इस रेंज में हमारे ब्लड के अंदर जो पीएच मान है वो क्या करती है, लाई करती है, यानी कि सबसे अप्रोप्रिएट, यानी कि अप्रोप्रिएट आंसर इसका क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है यहां से, निम्नलिखित हार्मोन्स में से कौन सा एक स्त्रीलिंग हार्मोन है? स्त्रीलिंग हार्मोन आप जानते हैं कौन सा बाबू, एस्ट्रोजन। ये सिर्फ जो है महिला में होता है, यानी कि फीमेल पार्ट्स में जो है पाया जाता है, ये पुरुष में नहीं होती है। बाकी एंड्रोजन हो गया, टेस्टोस्टेरोन हो गया, ये दोनों जो है पाए जाते हैं पुरुष मेल, सॉरी मेल और फीमेल दोनों में भी जो है पाए जाते हैं। लेकिन थायरोक्सिन आप जानते हैं ये दोनों में मेल फीमेल में, यानी कि सिंपली आप स्त्रीलिंग कह सकते हैं, यानी कि यह एक तरह से सेक्सुअल हार्मोन है। कैसा है बाबू, सेक्सुअल हार्मोन है, सेक्सुअल हार्मोन है जो सिर्फ जो है फीमेल में पाई जाती है। किसमें पाई जाती है, फीमेल में, ठीक है। यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट कहता निम्न में से कौन सा बहुलक जैव न्यूनीकृत द्वारा नहीं किया जा सकता है, यानी कि कौन सा बहुलक जैव न्यूनीकृत, यानी कि इसे नया नहीं बना सकते हैं आप जो है। देखिए सेलुलोज बन जाता है, सेलुलोज आप जानते हैं पेड़ के छाल से प्राप्त करते हैं, फिर उसको कागज में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है। प्रोटीन्स को भी संश्लेषण हो जाता है, ये भी संश्लेषित हो जाता है, नया बन जाता है, स्टार्च भी कन्वर्ट हो जाता है। लेकिन जो पीवीसी होता है बाबू, इसे नया बहुलक आप क्या कर सकते हैं, नहीं बना सकते हैं, ये नया जो है नहीं हो सकता है, ठीक है। यानी कि ऑप्शन नंबर यहां से आपका डी क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। मकड़ियों द्वारा उत्पादित रेशम क्या होता है, देखिए बाबू ये ऑप्शन नंबर यहां से इसका सी क्या हो जाएगा, राइट आंसर, गोस्वामी रेशम। गोस्वामी रेशम जो है मकड़ियों द्वारा एक ऐसा उत्पादित रेशम होता है जो एकदम जिस तरह से पतला पतला, यानी कि बहुत पतले पतले, अ, उसको कह सकते हैं कि जिस तरह से पतला धागा होता है, यानी कि उससे ऐसे नग्न आंखों से नहीं देख सकते हैं, इतना पतला होता है, वो चारों तरफ फैला रहता है, वो मकड़ियों के द्वारा, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, गोस्वामी रेशम के नाम से क्या करते हैं, जानते हैं, ठीक है। यानी कि इस आंसर, इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, सी नंबर। एक क्वेश्चन जो है अभी हाल ही में भी देखेंगे बहुत जगह एग्जामों में पूछा गया है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर एक, सामान्य जो है मनुष्य का वजन कितना है बाबू, सत्तर किलोग्राम है, तो बन, इसमें जो है कुल रक्त की मात्रा कितना होगी। देखिए ये पांच मिलीलीटर है, मतलब कह सकते हैं क्या बाबू, पांच लीटर, क्या कह सकते हैं, पांच लीटर, यानी कि पांच हजार मिलीलीटर को आप क्या कह सकते हैं, पांच लीटर, यानी कि ये एक औसत जो है आपके साथ ये हो जाएगा। यानी कि आप जानते हैं ब्लड में, ब्लड जो होती है उसके भार का लगभग में कितना परसेंट होता है, सात परसेंट, कितना होता है, सात परसेंट होता है। यानी कि ऑप्शन नंबर यहां से आपका ये बी क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। चलिए प्रकाश संश्लेषण प्रक्रिया निम्नलिखित में से किसकी उपस्थिति आवश्यक नहीं है। सूर्य का प्रकाश चाहिए, ऑक्सीजन चाहिए, जल चाहिए, लेकिन कार्बन डाइऑक्साइड की कोई जो है इसकी जरूरत नहीं है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। ताप निम्नलिखित में से किस पैमाने में ऋणात्मक नहीं हो सकता, किस पैमाने में ऋणात्मक नहीं हो सकता है। आप सुने भी होंगे माइनस दस डिग्री सेल्सियस, माइनस चालीस फ़ारेनहाइट, ये सुने होंगे, और ये क्या र्यूमर भी सुने होंगे, लेकिन केल्विन कहीं पर नहीं सुने होंगे। क्यों? क्योंकि इसका कारण क्या होता है बाबू, इसका कारण क्या होता है आप जानते हैं कि केल्विन जो है, देखिए ये सब तो पैमाना ही है, यानी कि तापमान का मात्रक है। तापमान का क्या है, मात्रक है। तापमान का क्या है बाबू, मात्रक है। सभी जो है देखिए ये र्यूमर हो गया आपका, फ़ारेनहाइट हो गया, और ये सेल्सियस हो गया आपका यहाँ। लेकिन एक केल, एक केल्विन को ही हम लोग एसआई मात्रक क्यों मानते हैं, केल्विन को ही हम लोग एसआई मात्रक क्यों मानते हैं, इसका कारण है। देखिए केल्विन ने क्या किया था, केल्विन ने क्या किया था कि जो, एक सेकेंड, केल्विन क्या किए थे कि जो यहां से परम शून्य ताप, ये विभिन्न गैसों को लेकर के टेम्परेचर को कम करते आए, एक ऐसा पॉइंट आया यानी कि माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री क्या जी सेल्सियस, जहां पर इस गैस की आणविक गति पूरी तरह से क्या हो गई, शून्य हो गई। उसे इन्होंने क्या कहा, परम शून्य ताप, यानी कि सबका बाप, इसके बाद इसका कोई उपाय क्या है, नहीं है, इसके बाद इसका कोई उपाय क्या है बाबू, नहीं है। इसलिए जो है इसका एसआई मात्रक का जो निरूपण है किसको दिया जाता है, केल्विन को दिया जाता है, ठीक है। अब इसमें कह रहा है कि किसका मान ऋणात्मक नहीं हो सकता है। देखिए एक रिलेशन पहले यहाँ देख लीजिए, सभी में रिलेशन, यहाँ से एक रिलेशन देख लीजिए, आपको खुद इसका अंदाजा हो जाएगा कि क्यों नहीं हम लोग इसको ऋणात्मक लिखते हैं। यहाँ से देखिए सी बटे में five, F minus thirty two बटे में क्या हो जाएगा नाइन, आर वाई क्या हो जाएगा फोर, के माइनस दो सौ तिहत्तर बटे में क्या फाइव। ये देखिए रिलेशन है, ये क्या है बाबू, रिलेशन है, ठीक है। यानी कि इस फार्मूला से आप क्या कर सकते हैं, किसी में है तो संबंध आप क्या कर सकते हैं, निकाल सकते हैं, यानी कि डिग्री सेल्सियस और फ़ारेनहाइट में बदल सकते हैं, या डिग्री सेंटीग्रेड को इसमें बदल सकते हैं, या केल्विन को इसमें चेंज कर सकते हैं, ठीक है। अब इस फार्मूला में कहता है कि ऋणात्मक नहीं हो सकता है। देखिए एक फार्मूला होता है यहाँ से कि केल्विन बराबर लिखा जाता है थीटा सी प्लस में दो सौ क्या बाबू तिहत्तर, यानी कि यहाँ से आप कह सकते हैं कि केल्विन का मान अगर हम लोग यहाँ पे जीरो रख सकते हैं, मैक्सिमम जीरो, यहाँ से अगर जीरो रख सकते हैं, लेकिन ऋणात्मक आप कैसे लिख सकते हैं, नहीं लिख सकते हैं ऋणात्मक यहाँ से, ठीक है। यहाँ से ऋणात्मक आप नहीं लिख सकते हैं, क्यों? क्योंकि देखिए इस जीरो केल्विन को ही लिखते हैं हम लोग माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री क्या जो है सेल्सियस लिखा जाता है, ठीक है। यानी कि केल्विन को आप निगेटिव नहीं लिख सकते हैं। कहीं देखे होंगे जो माइनस पच्चीस केल्विन माइनस तीस केल्विन कहीं लिखा है, नहीं, लेकिन डिग्री सेंटीग्रेड लिखा होगा। डिग्री सेंटीग्रेड क्या किया होगा, लिखा होगा निगेटिव में जो है, ऋणात्मक में लिखा गया होगा, लेकिन यहाँ से केल्विन को नहीं लिखा गया होगा, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। समझने के लिए देखिए आप ये समझ सकते हैं बाबू कि देखिए जो आप जो चारों आप यहाँ पे मात्रक देख सकते हैं, कहने का मतलब कि वाटर को लेकर स्टैंडर्ड मान करके इनको बनाया गया है, यानी कि वाटर को यानी कि मैक्सिमम पॉइंट जो रखा गया है कितना, हंड्रेड डिग्री, हंड्रेड डिग्री सेल्सियस रखा गया है, ठीक है। यानी और न्यूनतम क्या रखा गया है, जीरो। फ़ारेनहाइट में आप जानते हैं कितना, बत्तीस, और यहां से कितना हो जाता है 180 पैमाने में बांटा गया है, र्यूमर को 80 में बांटा गया है, और केल्विन को कितना जीरो यानी कि निम्न और ऊपर यानी कि तीन सौ तिहत्तर के रेंज में रखा गया है। यानी कि यहां से कह सकते हैं आप, आपका ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। किसी फल में इसके बीज बाहर होते हैं, किस फल में कहता है बाबू इसका बीज क्या होते हैं, बाहर होते हैं, ठीक है। तो ये देखिए स्ट्रॉबेरी, इसका बीज क्या होते हैं, बाहर। जब आप जाके देखेंगे इसको परचेस करके खा के देखिए एक बार, और बीज का भी पता चल जाएगा कि हाँ कहाँ होता है, ठीक है। बाकी जो आप देख रहे हैं यहाँ पर केला इनसाइड होता है, मूंगफली के बीज ही आप खाते हैं और काजू का बीज ही आप खाते हैं जो कि इनसाइड रहता है, फोड़ करके निकलता है। लेकिन देखिए ये आपका स्ट्रॉबेरी होता है, इसका बीज क्या होता है बाबू, बाहर होता है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर कहता है कि बर्फ को टूक, बर्फ को बुरादे में पैक किया जाता है क्योंकि देखिए पहले के जमाने में, आजकल तो जो बर्फ बेचने वाला रहता है, आइसक्रीम बेचने वाला रहता है, आर्टिफिशियल आ गया है, लेकिन पहले क्या था बाबू कि एक बक्सा लेके घूमता था ना, और उस बक्सा में आप देखते रहते थे कि इसमें लकड़ी का बुरादा इसमें क्या रहता था, भरा हुआ रहता था। कहने का मतलब कि जब इसको यहाँ से एक दूसरा लगाया तो यहाँ से अगर लकड़ी का टुकड़ा, तो इस बीच में जो है लकड़ी का बुरादा भरा रहता था। क्यों? क्योंकि देखिए जो लकड़ी जो होता है, लकड़ी ये उष्मा का कुचालक होता है। उष्मा का क्या होता है बाबू, कुचालक।
उष्मा एवं तापमान का भी, तापमान का भी क्या होता है, कुचालक रहता है, ठीक है, कुचालक होता है। इसलिए जो है इसका हम लोग प्रयोग करते हैं ताकि वो जो है यानी जो वस्तु उसमें रखे यानी कि बर्फ रखा है उसको टेम्परेचर ना चेंज हो, जिसके कारण वो पिघलना क्या कर देगा, चालू कर देगा। यानी कि आइसक्रीम वाला का टोटली के टोटली जो है वो क्या हो जाएगा बाबू, खराब हो जाएगा, ठीक है। यानी कि ऑप्शन नंबर डी इसका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। बुरादा उष्मा का क्या होता है, कुचालक होता है। चलिए नेक्स्ट, जब तालाब में शांत जल में पत्थर को फेंका जाता है तो उत्पन्न तरंगे क्या होती है। देखिए जब आप अगर ये इसको हम लोग, चलिए ये बोर्ड आपका क्या है बाबू, तालाब है। जब इसको एक पत्थर को जब फेंकते हैं तो वेव इस तरह से ये क्या करता है, चारों तरफ बढ़ता है, ठीक है। यानी कि इसमें देखा जाता है और इस साथ साथ ध्वनि भी होती है। यहाँ क्या होती है, ध्वनि भी होती है। प्रैक्टिकल करना है, आप जहां भी रहते हैं जा करके एक ईंट को फेंक करके क्या करिएगा, देखिएगा। यानी कि यहाँ से ध्वनि भी निकलती है और एक तरह से यानी कि वो लंबवत यानी कि उठते हुए वो वेव की तरह वो आगे क्या करता है, बढ़ता है। यानी कि यहाँ से कह सकते हैं कि ये आपका अनुदैर्ध्य भी है और क्या है, अनुप्रस्थ भी है। यानी कि जो ध्वनि निकलती है वहां पे वो क्या हो जाता है, अनुदैर्ध्य का रूप ले लेती है फिर आगे बढ़कर, और ये अनुप्रस्थ जो होती है, जो वेव का जो प्रोपेगेशन होता है आगे जो है चलते जाता है उठ करके जो है, यानी कि इस तरह से ये उठते हुए जो है आगे बढ़ता है। इसे अब यानी कि ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी को आप क्या कह सकते हैं, करेक्ट कर सकते हैं, ठीक है, और करेक्ट। नेक्स्ट, चमगादड़ अथवा डॉल्फिन शिकार परभक्षी अथवा अवरोध का पता लगाने के लिए किस प्रकार की घटना का, देखिए चमगादड़ जो होता है बाबू ये अल्ट्रासोनिक यानी कि पाराश्रव्य को, पाराश्रव्य को, पाराश्रव्य आप जानते हैं यानी कि 20 किलो हर्ट्ज से क्या इसकी आवृत्ति क्या होनी चाहिए, ज्यादा होना चाहिए। यानी कि इस तरंग को नीचे अपने तरफ क्या करता है, भेजता है। भेजने के बाद वो पता लगा लेता है कि यहाँ पर जो है क्या है। जब ये परिवर्तित होती है यानी कि एक आया इधर से और जब यहाँ से रिपीट हुआ इसी पाथ पर जब गया तो उसको पता चल जाता है कि यहाँ पर ये जीव क्या है, है। वो तेजी से आके झपट्टा मारकर उसे लेकर के यानी कि अपने शिकार बना के क्या चला जाता है, ऊपर चला जाता है। जो आप नाम सुने होंगे सोनार का, सोनार का यानी कि साउंड नेविगेशन एंड रेंजिंग, यानी कि पानी के अंदर छिपी हुई वस्तु को हम लोग क्या करते हैं, पता लगाते हैं। इसमें भी जो है पराश्रव्य तरंग ही क्या की जाती है, छोड़ी जाती है और वो पृथ्वी सॉरी वो पानी के अंदर जाकर सतह से टकरा करके वापस आती है तो हम लोग पता लगा लेते हैं कि ये वस्तु है, ठीक है, या फिर उसके गहराई को भी पता लगा लेते हैं। यानी कि ऑप्शन नंबर डी इसका क्या हो जाएगा, राइट आंसर। एक चीज यहाँ नोट करने वाला है, एक ये भी बन सकता है प्रश्न और बनता भी है, कई बार एग्जामों में पूछा गया है कि जो कॉन्फ्रेंस हॉल होती है यानी कि जो मीटिंग होती है, सभागार होती है, उसमें उसके दीवारों को रुखरा क्यों बनाया जाता है, इसी प्रतिध्वनि को क्या करने के लिए, कम करने के लिए। क्योंकि देखिए जब मीटिंग होगा, जैसे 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 आप लोग मेरे आवाज को सुन रहे हैं, जब हम एक बार आपको कह देंगे हेलो तो बार बार वो आवाज वो क्या होगा, रिपीट होगा। यानी कि मेरा जो साउंड का जो वेव है यानी कि तरंग है वो बार बार क्या होगा, दोहराएगा जो है, उसे आप इको कहते हैं। तो ये घटना को कम करने के लिए जो है कॉन्फ्रेंस हॉल या फिर मीटिंग हॉल की जो दीवारें होती है उसे क्या बनाया जाता है, रूखरा बनाया जाता है। क्या बनाया जाता है बाबू? रूखना बनाया जाता है। यानी कि इस क्वेश्चन में चमगादड़ अथवा डॉल्फिन के बारे में जानते हैं, डॉल्फिन क्या है बोलिए, स्तनधारी है। इन शिकार करने के लिए ये दोनों ही क्या करती है कि पराश्रव्य तरंगों को आगे की तरफ छोड़ती है और उसके बाद ये अपने शिकार को क्या करती है, बनाती है जो है। ठीक है, तो चलिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, क्यों कॉर्निया प्रतिरोपण आसान और अधिक व्यापक रूप होता है? देखिए इसमें क्या होता है, आप जानते हैं कॉर्निया यानी कि कोई भी ऐसा व्यक्ति है, यानी कि जब उसकी एक्सीडेंट हो जाती है या फिर कोई वैसे भी लोग जो मरने लायक हो कहते हैं कि भाई मेरे आंख को किसी, मेरा आंख किसी को क्या करना, दे देना, उससे किसी की मतलब क्या हो जाएगी, भला हो जाएगी या फिर उसे एक नया जीवन मिल जाएगा। तो देखिए उसके आंख में सिर्फ एक जो है यहाँ से कॉर्निया को उठा करके क्या किया जाता है, प्रत्यारोपण कर दिया जाता है वहां से। क्यों? क्योंकि देखिए इसमें क्या होता है कि रक्त जो है यहाँ से, ये रक्त का जो भीषण होती है यानी कि जो वाहिकाई होती है वो नहीं जुड़ी हुई रहती है, वो सिर्फ तंत्रिका तंत्र की एक झिल्ली होती है जो कॉर्निया को क्या रहती है, बांधी हुई रहती है। ठीक है, यानी कि ऑप्शन नंबर इसका जो है कौन सा बाबू, कॉर्निया आसानी से उपलब्ध, कॉर्निया वाहिकाओं से नहीं जुड़ा हुआ रहता है, यानी कि इसका आंसर हो जाएगा आपको बी नंबर। ठीक है, बी नंबर। अगर इसमें भीषण जुड़ा रहता तो काटने के बाद उससे ब्लड क्या हो, हटाने के बाद ब्लड निकलते और फिर वो जल्दी डिस्ट्रॉयड हो जाता है। ठीक है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट, जो वंशानुगत रोग यानी कि जेनेटिक रोग नहीं है, आप जानते हैं जेनेटिक रोग थैलेसेमिया, थैलेसेमिया एक अनुवांशिक बीमारी है। कैसी है बाबू? अनुवांशिक बीमारी है, अनुवांशिक, अनुवांशिक बीमारी है, यानी कि पीढ़ी दर पीढ़ी, यानी कि माता पिता में किसी का हो तो उसके पुत्र को भी होगा, उसे आप जेनेटिक कहते हैं, यानी कि अनुवांशिक बीमारी कहते हैं। इसका कारण क्या होता है कि जब एक बार जो है अपने माता या पिता में से किसी के होमोग्लोबिन में जब गड़बड़ी हो जाती है, होमोग्लोबिन में, होमोग्लोबिन में जब गड़बड़ी हो जाती है तो उसमें क्या होता है कि ब्लड का जो है सही से निर्माण क्या होता है, नहीं होता है। वो ब्लड अगर बनता भी है तो तुरंत वो क्या हो जाता है, डिस्ट्रॉयड हो जाता है, खराब हो जाता है, तो उसे आप क्या कहते हैं, थैलेसीमिया कहते हैं। ठीक है, कलर ब्लाइंडनेस आप जानते हैं, यानी कि लाल, हरा और क्या बाबू, नीला, यानी कि तीन कलर जो है मुख्य रूप से पहचानने की आदमी में क्या होती है, क्षमता आंखों द्वारा नहीं होती है, जिसे आप क्या कहते हैं, कलर ब्लाइंडनेस कहते हैं। हीमोफीलिया, हीमोफीलिया आप जानते हैं किसे है, यानी कि इसमें अगर एक किसी व्यक्ति को है तो वो उससे जो आने वाला जनरेशन होगा उसे में भी होगा। ठीक है, तो ये भी अनुवांशिक बीमारी है, ये तीनों अनुवांशिक बीमारी है। लेकिन एनीमिया आप जानते हैं, एनीमिया कहने का मतलब कि रक्त अल्पता, यानी कि रक्त की कमी, रक्त की कमी, ठीक है, रक्त की क्या बाबू? कमी। दूसरा ये भी कह सकते हैं कि रक्त है भी तो उसमें होमोग्लोबिन का जो लेवल है, होमोग्लोबिन का जो लेवल है वो क्या हो जाता है, कम हो जाता है, जिसके कारण शरीर के सभी भागों तक वो सही से सर्कुलेट नहीं होता है। तो वो देखते होंगे कि पैर में जो है या हाथ में क्या होता है, झिनझिनी। ये ज्यादा प्रॉब्लम है महिलाओं में होती है, जिसे आप क्या कहते हैं, एनीमिया। इसे ठीक करने के लिए आप आयरन की गोली या फिर जो है वैसे साग सब्जी को आप लोग खाते हैं जिसमें आयरन की मात्रा क्या होती है, अधिक होती है। यानी कि एनीमिया जो है वंशानुगत रोग नहीं है, यानी कि जेनेटिक नहीं है, ये किसी भी व्यक्ति को हो सकती है, ठीक है। यानी कि ऑप्शन नंबर डी इसका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट, कहता है एक्सरे में इमेजिंग में रेडियो कंट्रास्ट एजेंट के रूप में किस धातु का प्रयोग किया जाता है। देखिए ये जो बेरियम जो होता है, बेरियम आप जानते हैं ये ऑब्जर्वर का काम करता है। किसका काम करता है बाबू? ऑब्जर्वर का काम करता है। ऑब्जर्वर, ऑब्जर्वर मतलब कहने का मतलब देखने वाला। क्या करने वाला जी? देखने वाला। इसे क्या किया जाता है कि जो एक्सरे जो इंस्ट्रूमेंट रहता है, यानी कि रे के रे जिस जहां से निकलती है वहां पे क्या किया जाता है कि उसके लेप या चूर्ण चढ़ाई हुई रहती है। जब आप क्या करते हैं कि जब कोई पिक्चर लेते हैं, जब कोई पिक्चर लेते हैं तो उसमें कोई भी यदि थोड़ा सा यदि डिसऑर्डर है, क्या है बाबू डिसऑर्डर है, कहने का मतलब कि यह एक पतली हड्डी है, है ना, पतली हड्डी, और इसमें क्या है कि एकदम हल्का सा क्या हो गया बाबू, गैप हो गया है हल्का सा, तो ये ऑब्जर्वर भी देखिए आसानी से उसे क्या कर लेता है, देख लेता है। यानी कि कहने का मतलब कि एक चित्र को सही प्रदर्शित करने वाला, दिखाने वाला ये काम करता है। कौन काम करता है? कौन बाबू? बेरियम काम करता है, ठीक है, एक ऑब्जर्वर की काम करता है, ठीक है। यानी कि ऑप्शन नंबर इसका सी क्या हो जाएगा, राइट आंसर। थोरियम एक जानते हैं आप क्या है, सक्रिय, सक्रियता यानी कि रेडियो एक्टिव एलिमेंट है। लिथियम, यूरेनियम सबसे क्या है, भारी, यानी कि इसमें आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा बाबू, सी क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखिए, कहता है किसी झील या तालाब के सतह जल को ढकने वाली पादप प्लवक तेजी से बढ़ते हैं, इस द्रव्यमान को क्या कहते हैं। देखिए यूट्रोफिकेशन एक ऐसी प्रोसेस है जिसमें जल क्या करती है, जल अपने खनिज और लवण को इस अपने सतह तक लाती है, सतह तक। आपको एग्जाम्पल देखने के लिए देखिएगा, जहां पर पानी जमा रहता है, पानी क्या रहता है, जमा रहता है, वहां पर देखेंगे छोटा छोटा हरा हरा जो है, बहुत छोटा छोटा जो है, या देखने से ही लगेगा कि पानी के ऊपर एक हरा क्या बन गया है, परत बन गया है, ठीक है। ये बाबू यूट्रोफिकेशन है, यानी कि वहां पे जल क्या करती है, अपनी एनर्जी को रिलीज कर देती है, जिसके कारण वहां छोटे छोटे पौधे यानी कि माइक्रो ऑर्गेनिज्म के के साथ जो है वहां पे वो जन्म ले लेते हैं, यानी कि यहाँ पर ये आपका यूट्रोफिकेशन हो जाएगा, पानी का खिलना नहीं, जल का प्रदूषण ये नहीं, यानी कि ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा, सही। यूट्रोफिकेशन एक ऐसी प्रोसेस है जिसमें जल अपनी क्या करती है बाबू, जल क्या करती है यहाँ पर अपने पूरे एनर्जी को क्या लाती है, बाहर लाती है, ठीक है। और देखे होंगे कि जब जहां पानी स्टोर रहता है उसके ऊपर में जो है पूरे हर हल हल्का एकदम हरा कलर की क्या बन जाती है, परत बन जाती है, उसी के यह क्या कर रहा है, बात कर रहा है, यानी कि पादप लवक की बात कर रहा है, यानी कि क्लोरोफिल हरा की बात कर रहा है, यानी कि यहाँ पे ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ए इसका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट कहता है स्पष्ट परिमाण किससे संबंधित है, यानी कि एपरेंट मैग्नीट्यूड रिलेटेड, यानी कि एपरेंट मैग्नीट्यूड रिलेटेड जो है किससे है। ठीक है, तो आप जानते हैं यहां से ऑप्शन नंबर ए इसका क्या हो जाएगा, सही, यानी कि एक तारे की चमक यानी कि ब्राइटनेस ऑफ स्टार जो है इसका क्या है बाबू, इसका परिमाण से संबंधित है। इसमें एक चीज, हाँ, अगर विकिरण पूछे आपसे कभी किसी क्वेश्चन में कि विकिरण जो है किसमें मापा जाता है बाबू, काउंटर में। किसमें मापा जाता है, काउंटर। ठीक है, काउंटर में मापा जाता है। और तारे का रंग का सूचक आप जानते हैं उसका तापमान, यानी कि तापमान जो है किसी तारा के रंग का क्या है, सूचक होता है, सूचक। ठीक है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, question number next, cycle tube अथवा अचानक फटना एक उदाहरण है। देखिए ऑप्शन नंबर ए में दिया है एडियाबेटिक प्रोसेस, यानी कि एक ऐसी प्रोसेस एडियाबेटिक, एडियाबेटिक, इसको रुद्धोष्म प्रक्रिया कहते हैं। यानी कि अगर ये एक एरिया है तो इसमें इस एरिया से बाहर नहीं एनर्जी जाएगा और नहीं इसमें एनर्जी आएगा। ठीक है, यानी कि पूरी तरह से यह क्या है, अकेला। ऐसे सिस्टम को हम लोग क्या कहते हैं, एडियाबेटिक, यानी कि एक ऐसी प्रोसेस जिसमें ऊर्जा का जो है बदलाव नहीं होता है, यानी कि एनर्जी न ट्रांसफर, यानी कि एनर्जी जो है चेंज क्या करता है, नहीं करता है, उसे आप क्या कहते हैं बाबू, क्या कहते हैं, एडियाबेटिक कहते हैं। ठीक है, जैसे देखिए बैलून का फटना, बैलून का, बैलून का फटना, फटना या टायर का फटना, ये सब कैसा एग्जाम, किसका एग्जाम्पल है, एडियाबेटिक का। इसको रुद्धोष्म कहा जाता है। कई बार क्वेश्चन पूछा गया है कि रुद्धोष्म प्रक्रिया है क्या, बैलून का फटना या फिर क्या साइकिल, साइकिल का ट्यूब अचानक क्या बाबू फटना। इसमें क्या होता है कि ये एनर्जी बाहर नहीं इसमें जाएगा और नहीं क्या आएगा। एक और भी इसमें कारण है कि जब ट्यूब का टाइप जब फटता है तो जो उसकी हवा जो जब आप स्पर्श करेंगे तो बहुत क्या रहती है, ठंडी होती है। क्यों? क्योंकि वो एनर्जी नहीं इमिट करता है, यानी कि रिलीज करता है और नहीं बाहर से अपने आप को क्या करता है, वो कंसीडर करता है। ठीक है, उस, उसके बाद में देखिए आइसोथर्मल, यानी कि ऐसी प्रक्रिया जिसमें तापमान क्या हो, नियत हो। तापमान क्या हो बाबू, नियत हो, उसे आप क्या कहते हैं, आइसोथर्मल कहते हैं।
आइसोकोरिक, आइसोकोरिक का मतलब कि आयतन नियत, क्या? आयतन नियत, यानी कि कांस्टेंट वॉल्यूम, कांस्टेंट वॉल्यूम। जैसे देखिए ऑटो साइकिल, क्या बाबू? ऑटो साइकिल, आप थर्मोडायनेमिक्स में पढ़े होंगे, कोई भी हीट एंड इंजन होती है जिसके अंदर जो फ्यूल का जो कंबशन होता है और टोटली हीट जो है वर्क में कन्वर्ट होता है, यानी कि आइसोकोरिक यानी कि कांस्टेंट वॉल्यूम यानी कि नियत आयतन, और आइसोबारिक यानी कि यहां से आप कह सकते हैं दाब नियत, दाब क्या जी? नियत। यानी कि सिंपल तरीका से ये कह सकते हैं कि एक ऐसी प्रक्रिया जिसमें एनर्जी का कोई बदलाव नहीं होता है उसे आप क्या कहेंगे? एडियाबेटिक कहेंगे। आइसोथर्मल यानी कि यहां पर तापमान अपना क्या रखता है? नियत रखता है। आइसोकोरिक का मतलब हो जाएगा नियत आयतन, ठीक है, और आइसोबारिक का मतलब नियत क्या बाबू? दाब। यानी कि साइकिल का ट्यूब फटना या बैलून का फटना, ये उदाहरण है किसका जी? एडियाबेटिक, जिसको रुद्धोष्म कहते हैं, रुद्धोष्म प्रक्रिया कहते हैं, ठीक है। यानी कि ऑप्शन नंबर ए इसका क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, इलेक्ट्रॉनों के स्पिन का पता लगाने के लिए जो है कौन लगाए थे, ठीक है। देखिए यहां से जो ऑप्शन नंबर जो सी है आपको स्टर्न एंड गेलार्च, दो ऐसे वैज्ञानिक थे, दो वैज्ञानिक वैज्ञानिक जिन्होंने स्पिन के सॉरी इलेक्ट्रॉन के इलेक्ट्रॉन के चक्रण के बारे में क्या किया बताया। जैसे देखिए जब एक डिस्क को ले लीजिए, डिस्क पर डिस्क पर जब आप देखेंगे, जैसे आपको आंख पड़ेगी, यानी कि जब उसको आप देखते हैं तो एक तरफ से देखेंगे तो लगेगा कि राइट घूम रहा है, एक तरफ से देखेंगे तो लगेगा कि लेफ्ट घूम रहा है, यानी कि हमेशा आपको दिखता है वो कि रोटेट होता हुआ, ठीक है। इस एक्सपेरिमेंट को जो है स्टर्न और गेलार्च दो ऐसे वैज्ञानिक थे जिन्होंने इसका क्या किया था, पता लगाया था जो है, ठीक है, उन्होंने इसका क्या किया था, पता लगाया था। केवेंडिश आप जानते हैं, यानी कि गुरुत्वीय नियतांक क्या, जी का क्या है, आविष्कारक है। गुरुत्वीय नियतांक जी का क्या है बाबू, आविष्कारक है, ठीक है। यानी कि ऑप्शन नंबर यहां से सी क्या हो जाएगा आपका, राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट कहता है कि चुंबकीय पारगम्यता का पारस्परिक गुण है, लेकिन देखिए इस प्रश्न में कहता है द रेसिप्रोकल, यानी कि मैग्नेटिक परमेबिलिटी, परमेबिलिटी का उल्टा, परमेबिलिटी का क्या बाबू, उल्टा, यानी कि ये व्युत्क्रम पूछ रहा है। क्या पूछ रहा है जी, व्युत्क्रम पूछ रहा है। तो दो टाइप के सर्किट के बारे में हम आपको बताते हैं, ठीक है। देखिए अगर यह इलेक्ट्रिकल सर्किट है, ठीक है, इलेक्ट्रिकल सर्किट, वोल्टेज दिए आप, इसमें रेजिस्टेंस है, ठीक है, तो करंट फ्लो करेगा। आप जानते हैं कि इस धारा को विरोध करता है जिसे आप क्या कहते हैं, प्रतिरोध, क्या कहते हैं? प्रतिरोध कहते हैं। यानी कि विद्युत धारा का जो विरोध, यानी कि इलेक्ट्रिक करंट का जो अपोज करेगा उसे क्या कहते हैं? रेजिस्टेंस। लेकिन एक मैग्नेटिक सर्किट में, एक मैग्नेटिक सर्किट में, एक मैग्नेटिक सर्किट में ये, ये फाई, फाई लिखे हुए हैं बाबू, इसको हम लोग मैग्नेटिक फ्लक्स कहते हैं। क्या कहते हैं? मैग्नेटिक फ्लक्स। यानी कि मैग्नेटिक सर्किट में जो इस फ्लक्स को चलने के लिए जो विरोध पैदा करता है उसको रिलक्टेंस कहते हैं। क्या कहते हैं? रिलक्टेंस। यानी कि यह चुंबकीय प्रतिरोध है। कैसा है बाबू? चुंबकीय प्रतिरोध। क्या है? चुंबकीय प्रतिरोध। यानी कि इलेक्ट्रिक सर्किट में जो है करंट फ्लो करता है और मैग्नेटिक सर्किट में क्या? मैग्नेटिक फ्लक्स फ्लो करता है। क्या करता है बाबू? मैग्नेटिक फ्लक्स फ्लो करता है। अब देखिए इस प्रश्न में कहता है कि रेसिप्रोकल ऑफ मैग्नेटिक परमेबिलिटी, यानी कि म्यू का उल्टा। देखिए अभी म्यू क्या होता है? म्यू यानी कि मैग्नेटिक परमेबिलिटी किसी भी मटेरियल का वो प्रॉपर्टी है जिसमें वो अपने एक एरिया में मैग्नेटिक फ्लक्स को चलने के लिए क्या देता है? रास्ता देता है, या फिर मैग्नेटिक फ्लक्स को चलाने के लिए बाध्य करता है, या फिर उसको उतना एनर्जी देता है जिससे वो मैग्नेटिक फ्लक्स क्या हो सके, क्या कर सके, फ्लो हो सके। उस एबिलिटी को हम लोग क्या कहते हैं? परमिएबिलिटी कहते हैं। ठीक है, ये अलग-अलग मटेरियल के लिए इसका मान क्या होता है? अलग-अलग होता है। एक याद कर लीजिएगा, एक प्रश्न पूछता है कि हवा के लिए पारगम्यता का मान क्या होगा, वो क्या लिखा जाता है बाबू? वन होता है। ठीक है, ऐसे म्यूअर जो है, जो लौह चुंबकीय जो रहती है, लौह चुंबकीय, इसका क्या होता है? बहुत ज्यादा होता है। ठीक है, क्या होता है? बहुत ज्यादा होता है। इस प्रश्न में आपको कह रहा है कि मैग्नेटिक परमेबिलिटी जो है रेसिप्रोकल है किसका। देखिए यहां पर जो है धारा यानी कि V बटे क्या आर, यानी कि आई देखिए व्युत्क्रम किसका रहता है? प्रतिरोध का। तो यहां पर इसका क्या रहता है, यानी कि परमेबिलिटी जो रहता है ये वन बाई रिलक्टेंस, यानी कि व्युत्क्रम होती है। इसकी क्या होती है? व्युत्क्रम। यानी कि ऑप्शन नंबर देखिए ए में दिया है रिलक्टिविटी, यानी कि ये रिलक्टेंस की बात करता है। किसकी बात करता है बाबू? रिलक्टेंस की बात करता है। रिलक्टेंस कहने का मतलब कि चुंबकीय प्रतिरोध। क्या? चुंबकीय प्रतिरोध, चुंबकीय प्रतिरोध, चुंबकीय प्रतिरोध को हम लोग क्या कहते हैं? रिलक्टेंस कहते हैं। ठीक है, परमेबिलिटी का मतलब होता है, परमेबिलिटी मीन्स कि किसी भी मटेरियल का वह प्रॉपर्टी जिसमें वो मैग्नेटिक फ्लक्स यानी कि चुंबकीय क्षेत्र को चलाने के लिए क्या करे, जो है एबिलिटी दे, उसे हम लोग क्या कहते हैं? परमेबिलिटी कहते हैं। ठीक है, तो इसमें देखिए रेसिप्रोकल ऑफ मैग्नेटिक परमेबिलिटी, यानी कि यहां पर देखिए धारा का विरोध करने वाला को आप क्या कहे, प्रतिरोध कहे, तो यहां पर चुंबकीय फ्लक्स को जो विरोध करता है उसे आप क्या कहते हैं? रिलक्ट, रिलक्टेंस कहते हैं। यानी कि ऑप्शन नंबर ए इसका क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट।
क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट कहता है कि एसटीपी में ऑक्सीजन का एक मोल किसके बराबर होता है? Standard temperature pressure, standard temperature pressure, ठीक है, स्टैंडर्ड टेम्परेचर प्रेशर। इसमें कहता है कि एटीपी में ऑक्सीजन का एक, सॉरी एसटीपी में ऑक्सीजन का एक मोल कितना के बराबर होता है। देखिए यहां से आप जानते हैं कि एक मोल में, एक मोल में किसी यौगिक का जो अणु, सॉरी परमाणु का मान six point zero two two into ten के पावर ट्वेंटी थ्री क्या होता है, एटम होता है, ठीक है। लेकिन देखिए इस प्रश्न में दे आपका जो है ऑक्सीजन पूछता है, तो ऑक्सीजन किसमें रहता है, O2 के फॉर्म में रहता है, किसमें रहता है, O2 के फॉर्म में रहता है, यानी कि यह एक है, इसका अणु क्या है यहाँ पर बोलिए, एक है, यानी कि सिंपल तरीका से आप कह सकते हैं ये देखिए अगर एटम के फॉर्म में लिखना रहता अगर ऑक्सीजन के लिए तो ये हो जाएगा दो गुना में six point zero two two into ten के पावर टेन थ्री क्या हो जाएगा यहाँ से एटम हो जाएगा, ठीक है। किस केस में, किस केस में हो जाएगा, जब यहां बात करेगा परमाणु के रूप में, लेकिन जब अणु के रूप में बात करेगा, अणु के रूप में बात करेगा तो यही ऑक्सीजन जो है, ऑक्सीजन यानी कि एटम, एटम छोड़ के यहाँ पे मोलकुल हो जाएगा। क्या हो जाएगा बाबू, मोलकुल हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर यहां से आपका ए क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, मोलकुल, ठीक है। अगर ये, ये ऑप्शन तब हो जाता है जब यहाँ दो गुने में six point zero two two into ten के पावर क्या लिखा रहता है, ट्वेंटी थ्री लिखा रहता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, नहीं बाबू आठ ग्राम ऑफ ऑक्सीजन नहीं, ये बत्तीस ग्राम ऑफ ऑक्सीजन O2 है ना, सोलह दूना कितना जी, बत्तीस। नेक्स्ट, द्रव्यमान के संरक्षण के कानून के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सी प्रतिक्रिया सही नहीं है? आप जानते हैं कोई भी ऐसी अभिक्रिया है तो दरमियान संरक्षण को क्या करती है, पालन करती है। कहने का मतलब कि अभिक्रिया से पहले जो द्रव्यमान होती है अभिक्रिया के बाद जो है वही रहती है, यानी कि इसमें कोई बदलाव का नहीं होता है, यानी कि इसको स्थिरांक का भी नियम आप कहते हैं। इस प्रश्न में देखिए जो एथेन है यहाँ, एथेन ये क्या यहाँ पर फॉलो कर रहा है, बराबर है। देखिए यहाँ पर ये, ये देखिए कार्बन तीन है, हाइड्रोजन कितना है यहाँ पर आठ है और ऑक्सीजन कितना है दो, लेकिन यहाँ कार्बन कितना है तीन ही है, यहाँ कार्बन सॉरी कार्बन कितना है एक है, यानी कि यह इसको फॉलो क्या कर रहा है, नहीं कर रहा है, यह ये फॉलो इसको नहीं कर रहा है, यानी कि संतुलित करने के लिए आप इसको संतुलित कर सकते हैं, यानी कि तीन ऑक्सीजन है, यानी कि यहां से क्या लगाइए पहले थ्री कार्बन, एक सेकेंड, तीन कार्बन, हाइड्रोजन को देखिए यहां से हाइड्रोजन कितना है आठ है, है हाइड्रोजन, यानी कि पूरी तरह से इसमें भी आपको बदलाव करना पड़ेगा। एक सेकेंड रुक जाइए, यहां से सात दूनी कितना हो जाएगा चौदह, एक सेकेंड सात, इसको बैलेंस करना पड़ेगा, थ्री, एक सेकेंड, ये थ्री हो जाएगा यहाँ से। सात दूनी के कार्बन को देखिए, तीन कार्बन, तीन कार्बन है, ऑक्सीजन तीन दूनी के छः, और यहाँ से ये कितना हो जाएगा, ये सात, यानी कि छः सात तेरह। लेकिन यहाँ ऑक्सीजन कितना है बाबू, कितना है यहाँ पर, चौदह है, एक ऑक्सीजन की कमी, यानी कि यहाँ से आप इसको अगर छः रखते हैं यहाँ पर तो एक सेकेंड रुकिए, देखते हैं इसको, एथेन और ओ टू, यहाँ से बैलेंस करना है इसे, तीन तीन, ठीक है, हो गया यहाँ से, एक सेकेंड, तीन गो हो जाएगा यहाँ से, एक सेकेंड, आपको तीन दूनी के कितना हो जाएगा, छः और एक सात, सात, ठीक है। तो यहाँ से अगर चलिए इसको देखते हैं लास्ट में जो है, ठीक है, इसको बैलेंस करते हैं। चलिए नेक्स्ट देखिए, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, यहाँ से कहता है ट्रैंकुलाइजर दवा। ट्रैंकुलाइजर कहने का मतलब कि वह दवा जिसमें, जिसमें बेचैनी, बेचैनी या मानसिक संतुलन, मानसिक संतुलन, संतुलन को ठीक करने के लिए, ठीक करने के लिए, के लिए, लिए बनाई जाती है, उसे ट्रैंकुलाइजर कहते हैं, ठीक है। इसमें देखिए ये ग्रुप होता है कौन सा बाबू, वैलियम ग्रुप होता है। कौन सा ग्रुप होता है, वैलियम होता है, ठीक है। कौन सा ग्रुप होता है, वैलियम होता है। क्या होता है इसमें, कौन सा ग्रुप, वैलियम। ये देखिए प्रोमेथाजिन है, ये दवा का ही नाम है, ये एलर्जी के श्रेणी में आता है, एलर्जी के लिए, ये एलर्जी के लिए हो जाता है, ठीक है। ये नेप्रोक्स जो हो जाएगा, जिसे दांत का दर्द में, दांत के दर्द में, दांत के दर्द में, और ये गर्भ निरोधक, यानी कि, यानी कि यहां पर आपका ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, सोने और चांदी के निष्कर्षण में साइनाइड आयन के साथ लीचिंग के साथ लीचिंग शामिल है, तो चांदी क्या जी बाद में, इस प्रक्रिया को क्या कहते हैं, डिस्टिलाइजेशन कहते हैं। आसवन का मतलब क्या होता है कि जब दो द्रव को आप लेकर के क्या करते हैं, एक साथ मिला देते हैं और मिलाने के बाद मिलाने के बाद आप क्या करते हैं कि विभिन्न तापमान पर रख करके उसे जब अलग करते हैं तो उस प्रक्रिया को आप क्या कहते हैं, आसवन। यानी कि यहाँ से आपको साइनाइड में साइनाइड में क्या किया जाता है कि इनको घोल लिया जाता है और घोलने के बाद किया जाता है कि डिफरेंट टेम्परेचर पर रख करके इन दोनों को क्या किया जाता है, अलग। तो सोना घुल करके अल, अलग हो जाती है और चांदी क्या होती है वहां से कि जिंक, चांदी क्या होती है कि धीरे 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 एक पार्ट में क्या होने लगती है, एक जगह एकत्रित होने लगती है, ठीक है। इस प्रक्रिया को हम लोग क्या कहते हैं, आसवन। आसवन का भी और उदाहरण है, जैसे देखिए पेट्रोलियम का प्रभाजी आसवन, पेट्रोलियम का पेट्रोलियम का प्रभाजी आसवन, पेट्रोलियम का प्रभाजी आसवन, पेट्रोलियम का प्रभाजी आसवन, पेट्रोलियम का प्रभाजी आसवन, ठीक है। ये हो जाएगा क्या बाबू, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट कहता है कि जिस खाद्य पदार्थों में एक न्यून में से सीरम यूरिक एसिड के स्तर कारण गाउटी अर्थराइटिस होती है उसे कम लेना चाहिए, क्या लेना चाहिए? देखिए निक्लो निक्लो निक्लोइड्स होना चाहिए यहाँ पर, ठीक है, यानी कि यूरिक एसिड ये निकोलवाइड्स कम लेनी चाहिए, ठीक है, कम खाएंगे जिससे इसकी मात्रा क्या होगी, कम कमेगी, नहीं तो वो बढ़ जाएगा तो फिर उसमें और ज़्यादा क्या होगा, आपको और ज़्यादा प्रॉब्लम करेगा। नेक्स्ट देखिए कहता है फास्फोडिजेस्टर बॉन्ड निम्नलिखित में से बायोमोलेकुलर में देखा जाता है। देखिए जब क्या होता है कि फास्फोरिक एसिड जब जब phosphoric acid phosphoric acid acid hydroxyl group के साथ हाइड्रोक्सिल हाइड्रोक्सिल ग्रुप के साथ ग्रुप के साथ बनती है तो एक बॉन्ड बनता है जिसे आप क्या कहते हैं, फोटोडिएस्टर बॉन्ड कहते हैं। ये दो में दो में पाया जाता है, डीएनए और आरएनए, इन दोनों में पाया जाता है। इन दोनों का यह रीड होता है, इन दोनों का यह क्या होता है बाबू, रीड होता है, डीएनए और आरएनए का जो है, ठीक है। तो यानी कि ऑप्शन नंबर यहां से आपका एक और चार इसका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी इसका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।
क्वेश्चन नंबर यहाँ से आपका ये फोर्टी सिक्स था। फोर्टी सिक्स में ये बैलेंस करने के लिए था। ये कह रहा था कि दोनों से जब द्रव्यमान संरक्षण को कौन सा क्या करता है, सही नहीं करता है, इसको आप बैलेंस कर लीजिए, ठीक है। आपका कितना नंबर था? फोर्टी सिक्स नंबर था ना, फोर्टी सिक्स नंबर जो है बैलेंस कर लीजिए। फोर्टी सिक्स, फोर्टी सिक्स के लिए आप यहाँ से इसको बैलेंस कर सकते हैं। फोर्टी सिक्स को, फोर्टी सिक्स को आप बैलेंस कर सकते हैं यहाँ से two C two H six, यानी कि इसे बैलेंस करने के लिए यहाँ पे दो से मल्टीप्लाई, ऑक्सीजन में सात से और कार्बन में चार और यहाँ पे सिक्स, इस तरह से आपका ये अगर ऐसा रहता तो ये सेटिस्फाई करता, ठीक है। आप इसको बैलेंस कर सकते हैं, ठीक है, यानी कि यह इस चीज़ को फॉलो नहीं कर रहा है, ठीक है बाबू, ठीक है, थैंक यू.